दोस्तों, आज जो कहानी आप सुनने जा रहे हैं वो है जेम्स हेडली चेज की। नॉवल का नाम है डॉल्स बैड न्यूज़ और हिंदी में इसका अनुवाद किया है मशहूर अनुवादक विकास नैनवाल जी ने। विकास जी पेशे से सॉफ्टवेयर इंजीनियर हैं और बहुत ही उम्दा किस्म का अनुवाद और कहानी लेखन करते हैं। अगर आप उनकी ये किताब खरीदना चाहते हैं तो उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए बिना देर किए शुरू करते हैं कहानी द डॉल्स बैड न्यूज़। आज के वीडियो में आप सुनेंगे इसका पहला भाग, अध्याय एक। पॉला डॉलन ने जैसे ही अधखुले दरवाजे के भीतर झांका तो फेनर ने अपनी मुंदी हुई आंखों में से एक आंख खोली। फिर कुछ देर तक उसने पॉला को देखा और फिर से अपनी कुर्सी पर पसर गया। पॉला एक बड़े ही खूबसूरत चेहरे वाली लड़की थी। फेनर के बड़े बड़े पैर मेज पर पड़े सफ़ेद रंग के ब्लॉटिंग पेपर पर टिके हुए थे और उसकी कुर्सी पैंतालीस डिग्री के कोण में पीछे को मुड़ी हुई बस पलटने का इंतजार कर रही थी। उन्हीं दी आवाज में उसने कहा, अरे अभी नहीं जाने मन, अभी तंग मत करो, फिलहाल मैं कुछ सोच रहा हूँ। पॉला अब कमरे के अंदर दाखिल हुई और उसकी मेज तक पहुंचकर बोली, उठ जाओ कुंभकर्ण, एक ग्राहक आया है। अरे यार, उसे जाने को बोलो, उससे कहो हमने अपनी दुकान बंद कर दी है। मैं कोई मशीन थोड़ा ही हूँ, थोड़ी बहुत नींद भी तो चाहिए मुझे। अरे नखरे छोड़ो डेव, बाहर एक बहुत ही खूबसूरत लड़की खड़ी है और मुझे ऐसा लग रहा है कि वह तुमसे अपने दुखड़े साझा करना चाहती है। फेनर ने फिर से अपनी एक आंख खोली और बोला, देखने में कैसी है? ये भी तो हो सकता है कोई चंदा वंदा मांगने वाली हो। पॉला परेशान होकर मेज के किनारे पर बैठ गई और बोली, कभी कभी तो मैं सोचती हूँ तुमने ये जगह ले ही क्यों रखी है? क्या तुम्हें काम वाम करना नहीं है क्या? फेनर ने सिर को दाएं बाएं हिलाते हुए कहा, अगर काम किए बिना रहा जा सकता हो, कौन कमबख्त काम करना चाहेगा? और जहां तक मेरा ख्याल है, हमारे पास काफी पैसा पड़ा हुआ है, तो फिर हमें मारे मारे फिरने की क्या ही जरूरत है? तुम्हें पता नहीं है फेनर, तुम किस चीज को ठुकरा रहे हो, लेकिन जब तुमने कुछ ना करने का फैसला कर ही लिया है तो फिर मैं कौन होती हूँ? कहकर पॉला मेज से उतरकर दरवाजे की तरफ जाने को मुड़ी। अरे सुनो पॉला, रुको एक मिनट। क्या वो लड़की वाकई में बहुत खूबसूरत है? पॉला ने हाँ में सिर हिलाया और बोली, हाँ खूबसूरत है, लेकिन मुझे लगता है वो बहुत बड़ी मुसीबत में है। अच्छा ठीक है, भेजो उसे अंदर। पॉला ने दरवाज़ा खोलकर बाहर झांका और बोली, प्लीज़ अंदर आ जाइए। जी शुक्रिया। बाहर से एक आवाज़ आई और फिर उस आवाज़ की मालकिन ने भीतर कदम रखा। ये एक जवान लड़की थी जो अपनी हल्की नीली बड़ी बड़ी आंखों से फेनर को देख रही थी। वो औसत से थोड़ी लंबी थी और छरहरे बदन की मालकिन। उसकी टांगें काफ़ी लंबी थी, हाथ और पैर पतले और बाल एकदम काले थे। उसके सिर पर हैट था और उसने एक बड़े ही खूबसूरत टू पीस ड्रेस पहनी हुई थी। चेहरे से वो काफ़ी डरी हुई दिखाई दे रही थी। पॉला उसे देखकर ऐसे मुस्कुराई जैसे उसे हौसला दे रही हो और फिर दरवाज़ा बंद करके कमरे से बाहर चली गई। फेनर ने अपने पैरों को मेज से हटाया और खड़ा होते हुए बोला, बैठ जाइए और मुझे बताइए कि मैं आपकी क्या मदद कर सकता हूँ। जी नहीं, मैं खड़ी ही ठीक हूँ। वैसे भी मैं इधर ज़्यादा देर तक रुकने वाली नहीं हूँ। उसकी शक्ल और हाव भाव को देखकर फ़ेनर को ये अंदाज़ा तो हो गया था कि वो काफ़ी घबराई हुई थी। कोई ऐसी चीज़ थी जिसने उसे इस कदर डराया हुआ था। आंखों में घबराहट लिए उसके खड़े होने का अंदाज कुछ ऐसा था जैसे मौका लगते ही वो बाहर की तरफ भाग पड़ेगी। वो धीरे से बोली, मैं चाहती हूँ कि आप मेरी बहन को ढूंढें। मुझे उसकी बहुत फ़िक्र है। आप बताइए कि उसे ढूंढने में कितना खर्च आएगा? मेरा मतलब है आपकी फ़ीस कितनी होगी? देखिए मैडम, अभी के लिए आप कीमत की फ़िक्र मत करिए। पहले मुझे पूरी बात बताइए। सबसे पहले ये कि आप हैं कौन? लड़की कुछ बोलती इससे पहले ही फ़ेनर की मेज़ पर पड़ा फ़ोन घनघना उठा। लड़की पर इसका असर एकदम चौंकाने वाला हुआ। तेजी से फ़ोन से दो कदम पीछे को हुई और उसकी आंखें खौफ से ऐसे बड़ी बड़ी हो गईं जैसे फ़ोन फ़ोन ना होकर कोई जंगली जानवर हो जो उसे खा जाने को तैयार हो। फ़ेनर उसकी तरफ देखकर मुस्कुराया और प्यार से बोला, अरे ये इतनी तेज बजता है कि मैं भी कई बार घबरा जाता हूँ। लड़की ने कोई जवाब नहीं दिया। वो घबराई हुई सी दरवाजे के नज़दीक खड़ी बस उसे देख रही थी। फ़ेनर ने रिसीवर उठाकर कान में लगाया और फिर बोला, हेलो, कौन? फोन की लाइन साफ नहीं थी और गड़गड़ाहट की ध्वनि उधर से आ रही थी। फिर एक आदमी की आवाज़ आई जिसका लहजा काफ़ी स्पष्ट था, फ़ेनर? जी हाँ, आप कौन? मेरी बात ध्यान से सुनो फ़ेनर, कुछ ही देर में एक लड़की तुम्हारे पास आएगी। मैं चाहता हूँ मेरे वहां पहुंचने तक तुम उसे वहीं रोक कर रखो। मैं बस तुम्हारे दफ्तर के लिए निकल चुका हूँ। तुम समझ गए ना तुम्हें क्या करना है? फ़ेनर ने लड़की की तरफ देखा और उसे नजरों से ही दिलासा सा देता हुआ मुस्कुराया। फिर फोन पर बोला, तुम क्या कह रहे हो मेरी समझ में नहीं आ रहा है। ठीक है, ध्यान से सुनो और एक ही बार में समझ लो। एक लड़की तुम्हारे पास आएगी और तुम्हें अपनी गुमशुदा हुई बहन की कहानी सुनाएगी। उस लड़की को तुम्हें अपने पास ही रोक कर रखना है, कहीं जाने नहीं देना है। वो लड़की मेंटल डिसऑर्डर की शिकार है। कल वो मेंटल हॉस्पिटल से भागी थी और मुझे पता है कि वो तुम्हारे ऑफिस की तरफ आ रही है। बस मेरे पहुंचने तक उसे बातों में उलझा कर रखना, समझ गए? लेकिन पहले ये तो बताओ कि तुम बोल कौन रहे हो? फ़ेनर ने पूछा। तुम्हारे सारे सवालों का जवाब मैं वहां पहुंच कर दूंगा। पांच मिनट में पहुंच रहा हूं और तुम्हें ये जहमत उठाने के लिए बड़ी फीस भी दी जाएगी। उस बात की फिक्र मत करना। अच्छा ठीक है, आ जाओ, कहकर फ़ेनर ने फोन काट दिया। फोन काटते ही लड़की बोली, क्या उसने ये कहा कि मैं पागल हूँ? ये सवाल करते हुए वो घबराहट के मारे अपने खाली हाथ से अपनी स्कर्ट के किनारे को ठीक करती जा रही थी। फ़ेनर ने हाँ में सिर हिला दिया। लड़की ने अपनी आंखें एक पल को बंद की और फिर उसकी पलकें किसी अचानक से बैठाई गई गुड़िया की तरह ऊपर की ओर पलट गईं। उसने बेबसी से कहा, उस पर विश्वास करना इतना मुश्किल काम नहीं है।
फिर उसने अपने बैग को मेज पर रखा, अपने दस्तानों को उतारा और तेज़ी से अपने कोट को अपने बदन से अलग कर दिया। फेनर का हाथ अभी भी फोन पर मौजूद था और वो जड़ सा बैठा उसे देख रहा था। लड़की धीमे से सुबकी और कांपती हुई उंगलियों से अपनी शर्ट उतारने लगी। फेनर उसकी इस अजीब हरकत पर परेशान होते हुए बोला, अरे अरे, आपको ये सब करने की ज़रूरत नहीं है, मैं वैसे ही आपकी मदद करने को तैयार हूँ। लड़की एक बार फिर से सिसकी और फिर फेनर की तरफ पीट करके खड़ी हो गई। इस दौरान फेनर का हाथ मेज पर रखी घंटी की तरफ बढ़ चुका था। शायद ये लड़की पागल थी और उस पर किसी तरह का आरोप लगाने जा रही थी, लेकिन उसकी कमर पर नजर पड़ते ही फेनर थम गया और उसने अपने हाथ को घंटी से दूर हटा दिया। उसकी कपूर जैसी गोरी पीठ पर चोटों के निशान साफ दिखाई दे रहे थे। इनमें से कुछ निशान हाथों की उंगलियों जैसे थे। फिर लड़की ने अपनी शर्ट दोबारा पहन ली और उसके ऊपर अपना कोट चढ़ा लिया। फिर वो पलटी और फेनर ने देखा कि अब उसकी आंखें पहले से और भी बड़ी दिखाई दे रही थीं। वो किसी हिरनी की सी डरी हुई आंखों से फेनर को देख रही थी। क्या अब आपको विश्वास हुआ कि मैं वाकई मुसीबत में हूँ? फेनर ने हाँ में सिर हिलाया और बोला, आपको ये सब करने की ज़रूरत नहीं थी। आप मेरे पास मदद मांगने आई थी। अब आपको कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है? और अब घबराने की भी ज़रूरत नहीं है। लड़की चुपचाप खड़ी अपने निचले होंठ को अपने दांतों से काटती रही। फिर उसने अपना बैग खोला और एक नोटों की गड्डी बाहर निकाली। उसे मेज पर रखते हुए उसने पूछा, क्या ये एडवांस के तौर पर काफ़ी रहेगा? फेनर ने अपनी मोटी उंगली से उस गड्डी को छुआ। वैसे तो बिना गिने वो निश्चित तौर पर कुछ नहीं कह सकता था, लेकिन ये शर्त लगाने के लिए वो तैयार था कि गड्डी में कम से कम छह हजार डॉलर थे। उसने वो गड्डी उठाई और तेजी से दरवाजे की तरफ बढ़ गया। आप यहीं पर रुकिए। फिर वो कमरे से बाहर निकल गया। पॉला टाइपराइटर के सामने बैठी हुई थी। वो शायद फेनर के ही आदेश का इंतजार कर रही थी। फेनर ने उससे कहा, अपना हैट उठाओ और इस लड़की को बाल्टीमोर होटल ले जाओ। वहां उसके लिए एक कमरा बुक करना और उसे वहीं रुकने को कहना। ये गड्डी भी ले जाओ और जब उस लड़की का इंतजाम हो जाए तो इसे बैंक में जमा कर देना। फिर इस लड़की के बारे में जो कुछ भी हो सके पता लगाना। लड़की से कहना कि मैं उसका ख्याल रखूंगा। ये बात उसे अच्छी तरह से समझा देना और थोड़ा प्यार से उससे बात करना। वो काफ़ी घबराई हुई है और मुश्किल में भी है। उसकी उम्र इतनी कम है कि उसे किसी माँ के जैसे सहारे की ज़रूरत है। तुम्हें उसका वो सहारा बनना है। फिर वो अंदर गया और लड़की से बोला, तुम्हारा नाम क्या है? लड़की ने अपने दोनों हाथों को आपस में जोड़ लिया और विनती भरे स्वर में बोली, प्लीज़ मुझे यहाँ से दूर ले चलो। फेनर ने अपने हाथ को उसकी बाह पर रखा और उसे समझाते हुए बोला, देखो, मैं तुम्हें अपनी सेक्रेटरी के साथ बाहर भेज रहा हूँ। वो तुम्हारा ख्याल रखेगी।
एक आदमी है जो तुम्हारे कारण यहाँ आने वाला है। मैं उसे हैंडल करता हूँ। तुम्हारा नाम क्या है? मेरा नाम मैरियन डेली है। आप मुझे कहाँ भेज रहे हैं? तभी पॉला अपने दस्तानों को पहनते हुए अंदर दाखिल हुई। फेनर ने उसे देखकर सिर हिलाया और लड़की से बोला, आप मिस डोलन के साथ जाइए। आपको कुछ नहीं होगा। अब आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। और हाँ, जब नीचे जाओगे तो तुम लोग पीछे के रास्ते से जाना। मैरियन डेली ने उसे एक कातर सी मुस्कान दी और बोली, मुझे खुशी है कि मैं आपके पास आई। देखिए, मैं बहुत मुसीबत में हूँ। मेरी बहन भी मुसीबत में है। भगवान ही जाने बारह चीनियों से उसे क्या काम हो सकता है। फैनर ने एक गहरी सांस छोड़ी और उसे दरवाजे की तरफ़ ले जाते हुए बोला, इस बारे में मैं क्या कह सकता हूँ? हो सकता है उसे चीनी पसंद हो। कई लोगों को वो पसंद होते हैं। खैर, अभी तुम परेशान मत हो और आज रात जब तक मैं तुमसे मिलने नहीं आऊँ, तक अपना ध्यान रखना। दोनों लड़कियाँ लिफ्ट में चली गईं और फेनर कुछ देर तक उन्हें देखता रहा। फिर वो अपने ऑफ़िस में वापस मेज के पास जाकर बैठ गया। बैठने से पहले उसने मेज की सबसे ऊपरी दराज को खोला और अड़तीस कैलिबर की पुलिस स्पेशल रिवॉल्वर निकाल ली। उसे कुछ गलत होने का अंदेशा हो रहा था। अपने पैरों को वापस मेज पर रखते हुए और आँखों को बंद करके वो फिर से बैठ गया। करीब दस मिनट तक वो ऐसे ही बैठा रहा। उसके दिमाग में इस मामले से जुड़ी कई थ्योरियाँ चल रही थीं। ऐसी तीन बातें थीं जो उसे दिलचस्प लगी थीं। लड़की द्वारा दिए गए छह हज़ार डॉलर, लड़की की पीठ पर बने चोटों के निशान और उसके द्वारा अचानक से किया गया बारह चीनियों का ज़िक्र। उसे केस पर रखने के लिए क्यों इतना पैसा एडवांस के तौर पर दिया गया था? लड़की ने क्यों सीधे सीधे अपनी चोटों के बारे में नहीं बताया? ऐसे नाटकीय तरीके से उन चोटों को दिखाने के पीछे उसका क्या मकसद था भला? और ये बारह चीनियों वाला क्या चक्कर था? उसने सीधे ये क्यों नहीं कहा कि वो इन चीनियों से क्या चाहती थी? और फिर इस संख्या बारह के पीछे भी भला कोई खास मतलब था या ये ऐसे ही थी? और फिर इसके अलावा एक वो फ़ोन वाला आदमी भी था। क्या वो लड़की वाकई एक मेंटल हॉस्पिटल से भाग कर आई थी? फैनर को इस बात पर संदेह था। ये बात ठीक थी कि लड़की बहुत बुरी तरह से डरी हुई थी, लेकिन मानसिक रूप से एबनॉर्मल वो नहीं लग रही थी। उसने अपनी टेबल पर रखी घड़ी पर नज़र डाली। लड़की को गए बारह मिनट हो चुके थे। पता नहीं उस आदमी के आने में अभी और कितना टाइम लगने वाला था। इन सभी बातों को सोचते सोचते उसे अचानक ये एहसास हुआ कि वो उतनी तल्लीनता से सोच नहीं पा रहा था जितना उसे सोचना चाहिए था। उसका आधा ध्यान न चाहते हुए भी बाहर गलियारे से आती सीटी की आवाज़ पर जा रहा था। वो चिढ़कर अपनी जगह पर थोड़ा सा हिला और उसने फिर दोबारा से अपना ध्यान मौजूदा समस्या पर लगाने की कोशिश की। आखिर ये मैरियन डेली थी कौन? ये बात तो ज़ाहिर थी कि वो ऊँचे तबके की एक अमीर लड़की थी। जो कपड़े उसने पहने हुए थे, उन्हें खरीदने में भी अच्छा खासा पैसा खर्च हुआ होगा। बाहर अभी भी सीटी का बजना पहले की तरह ही जारी था। काश ये आदमी सीटी बजाना बंद कर दे, फेनर ने सोचा।
वैसे भी वो कौन सी धुन बजा रहा था? उसने खींच कर सोचा। फिर उसने धुन को ध्यान से सुना और फिर वो भी सीटी बजाने वाले के साथ क्लोई नाम के उस गीत की उदास धुन बजाने लगा। इस उदास धुन का फेनर के दिल पर अजीब सा असर होने लगा। कुछ देर बाद उसने गुनगुनाना बंद कर दिया और अब वो केवल उस बांसुरी जैसी बजती आवाज़ को सुन रहा था। अचानक से उसे अपने शरीर में एक झुरझुरी सी महसूस हुई। जो भी इंसान ये धुन बजा रहा था, वो अपनी जगह से हिल नहीं रहा था। उस धीमी लेकिन तीखी सीटी की आवाज़ का स्तर इस तरह से एक समान था, जैसे कोई व्यक्ति उसके दरवाजे के बाहर खड़ा होकर उसी के लिए ही ये धुन बजा रहा हो। फेनर अब पूरी तरह से सतर्क हो गया। उसने धीमे से अपने पैर मेज से हटाए और कुर्सी को आराम से पीछे को खिसकाया। वो उदासी भरी धुन अभी भी बज रही थी। उसने अपने कोट के अंदर वाली जेब में हाथ डाला और उसमें मौजूद अड़तीस कैलिबर की बंदूक के हत्थे को छू कर देखा। वैसे तो उसके केबिन के अंदर घुसने का एक ही रास्ता था, जो कि बाहर से आता था, लेकिन उसने अपने ऑफ़िस से बाहर जाने के लिए भी एक रास्ता तैयार करवाया हुआ था। वो अक्सर इस दरवाजे को ताला लगाकर बंद रखता था। ये दरवाज़ा इस ब्लॉक के पीछे की तरफ़ को खुलता था और इसी दरवाजे के बाहर से वो सीटे की धुन लगातार आ रही थी। फेनर बिना कोई आवाज़ किए दरवाजे तक गया और उसने हौले से ताले को खोल दिया। उसने इस बात का खास ख्याल रखा था, दरवाजे के मोटे शीशे के पैनल पर उसकी छाया ना पड़ने पाए। दरवाजे के हैंडल को आराम से नीचे करते हुए उसने धीमे से दरवाज़ा खोलना शुरू किया ही था कि बाहर से आती सीटी की आवाज़ अचानक से बंद हो गई। उसने फुर्ती से दरवाज़ा खोला और फिर बाहर गलियारे में आकर इधर उधर नज़र दौड़ाई। वहाँ पर कोई भी नहीं था। वो तेज़ी से भागते हुए सीढ़ी के मुहाने पर गया, लेकिन वहाँ भी उसके हाथ कुछ नहीं लगा। नीचे झांकने पर कोई भी उतरता हुआ भी नहीं दिखाई दिया। पूरी जगह एकदम सुनसान थी। फिर वो घूमा और गलियारे के अंत तक गया। वहाँ मौजूद सीढ़ियों से उसने नीचे झांका, लेकिन नतीजा फिर से वही सिफर। फेनर ने अपने हैट को नाक के ऊपरी सिरे तक खींचा और फिर खड़ा होकर आसपास की आवाजों को सुनने लगा। उसे नीचे सड़क से आती गाड़ियों की धीमी आवाजों, इमारत में मौजूद लिफ्ट की आवाज़ और अपने सिर के ऊपर लगी बड़ी सी घड़ी की टिक के अलावा और कुछ नहीं सुनाई दिया। वो धीरे धीरे चलते हुए अपने ऑफ़िस तक पहुँचा। वहाँ उसने कुछ देर इंतज़ार किया, लेकिन कहीं कोई हलचल नहीं हुई। वो दफ्तर में दाखिल हुआ और उसने दरवाज़ा बंद कर दिया। दरवाज़ा बंद होते ही सीटी फिर से बजने लगी। फेनर ने अपनी गन निकाली और दफ्तर के बाहरी कमरे की तरफ़ बढ़ गया। ड्योढ़ी पर पहुंचकर वो रुका और गुर्राया। बाहर मौजूद विजिटर चेयर्स में से एक पर एक छोटे कद का व्यक्ति बैठा हुआ था। उसने काले रंग का गंदा सा कोट पहना था।
और उसका हैट उसके चेहरे पर इतना नीचे खिंचा हुआ था कि चेहरे को देखना एकदम असंभव सा था। फेनर उसे देखकर ही समझ गया कि वो जो कोई भी हो, लेकिन अब वो ज़िंदा नहीं था। उसने अपनी बंदूक को पीछे वाली जेब में डाला और उस आदमी के नज़दीक पहुँच गया। उसके हैट को हटाते ही उसे वहाँ एक खौफनाक मंजर दिखाई दिया। ये एक चीनी आदमी था जिसका गला एक कान से दूसरे कान तक काट दिया गया था। घाव को बाद में सिल दिया गया था, लेकिन सिलने के बाद भी उसकी वीभत्सता खत्म नहीं हुई थी। ये नज़ारा किसी की भी रूह को कंपा देने के लिए काफ़ी था। फेनर ने अपने चेहरे पर उभर आए पसीने को रुमाल से पोंछा। पता नहीं आज उठने के बाद किसकी शक्ल देखी थी। वो धीरे से बुदबुदाया। तभी उसके दफ्तर में रखा फ़ोन बजने लगा। फेनर एक्सटेंशन तक गया और उसने प्लग को अंदर डालकर रिसीवर को उठाकर कान में लगा लिया। दूसरी तरफ़ पौला थी जो काफ़ी परेशान लग रही थी। वो गायब हो गई डेव। हम लोग बाल्टीमोर तक गए और फिर वो लड़की गायब हो गई। गायब हो गई? क्या किसी ने उसे किडनैप कर लिया? नहीं डेव, वो मुझे चकमा देकर भाग गई। मैं होटल के रिसेप्शन पर उसके लिए कमरा बुक करा रही थी और फिर मैंने सिर घुमाकर देखा तो पाया कि वो दरवाजे से बाहर निकल रही है। मैं उसके पीछे भागी, लेकिन जब तक मैं गली में पहुँची वो गायब हो चुकी थी। और माल का क्या हुआ? क्या वो उसे भी ले गई? नहीं, माल तो हमारे पास ही है, अभी वो बैंक में है। अब मुझे बताओ कि मैं क्या करूँ? क्या वापस ऑफ़िस आ जाऊँ? नहीं पौला, तुम बाल्टीमोर में ही रुको और वहीं पर लंच करो। मैं यहाँ किसी क्लाइंट के साथ थोड़ा बिज़ी हूँ। यहाँ से फ्री होकर तुम्हें वहाँ आकर मिलता हूँ। लेकिन डेव, उस लड़की का क्या होगा? क्या तुम्हारा अभी यहाँ आना ज़रूरी नहीं है? फेनर इस टाइम ऐसी हालत में था कि अपनी झल्लाहट पर काबू नहीं कर पाया। पौला, बॉस तुम हो कि मैं? क्या ज़रूरी है और क्या नहीं है, ये मैं तय करूँगा। मेरे सामने अभी जो क्लाइंट है उसे मैं इंतज़ार करते हुए नहीं छोड़ सकता। अगर ऐसा किया तो हमें बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा और मैं ऐसा नुकसान नहीं उठाना चाहता, समझी? इतना कहकर फेनर ने रिसीवर क्रेडल पर पटक दिया। फिर वो सीधा हुआ और उस चीनी को देखते हुए भावरहित लहजे में बोला, चल भाई, थोड़ा टहलने चलते हैं। भाग दो। पौला बाल्टीमोर लाउंज में तीन बजे के बाद तक बैठी रही। जैसे जैसे वक्त गुजर रहा था उसका तनाव बढ़ता जा रहा था। जब सवा तीन बजे उसे फेनर तेज़ी से लाउंज पार करता हुआ दिखा तो उसकी जान में जान आई। फेनर गहरी सोच में डूबा हुआ दिख रहा था और उसकी आँखें सर्द और कठोर थीं। पौला के पास पहुंचकर उसने कहा, यहाँ से चलो, मुझे तुमसे बहुत ज़रूरी बात करनी है। पौला उसके पीछे पीछे कॉकटेल लाउंज तक पहुँची, जो उस वक्त करीब करीब खाली था। फेनर उसे कमरे के आखिर में मौजूद एक खाली टेबल तक लेकर गया, जो वहाँ के एंट्रेंस के ऐन सामने थी। बैठने से पहले उसने मेज को दीवार से थोड़ा परे इस तरह से हटाया कि वो सामने लगे स्विंग डोर पर नज़र रख सके। कुर्सी पर बैठते हुए वो बोला, क्या तुम आजकल परफ्यूम की जगह शराब का इस्तेमाल करने लगी हो? पौला ने बुरा सा मुँह बनाया और बोली, अच्छा टॉन्ट था, लेकिन इतनी देर से खाली बैठे बैठे और करती भी क्या? सिर्फ़ तीन मार्टिनी ही पी है मैंने।
वैसे चक्कर क्या है? फ़ेनर ने वहां मौजूद वेटर को इशारा किया और उसे दो डबल स्कॉच और एक जिंजर एल का ऑर्डर दिया। जब वेटर उनका ऑर्डर सर्व कर गया तो फ़ेनर ने डबल स्कॉच के एक ग्लास को दूसरे ग्लास में डाला और उसे अपनी तरफ खिसका लिया। जिंजर एल के ग्लास को उसने पॉला की तरफ खिसका दिया। तुम्हें अपना ख्याल रखने की जरूरत है टल्ली, समझी? पॉला ने बुरा सा मुंह बनाया और बोली, अच्छा ठीक है, लेकिन अब ये तो बताओ इन तीन घंटों में क्या क्या हुआ है? फ़ेनर ने एक सिगरेट जलाई और आराम से कुर्सी पर पसरते हुए बोला, क्या तुम्हें पूरा यकीन है पॉला कि मिस डेली अपनी मर्जी से ही यहाँ से गई थी? हाँ, ये सब कुछ बिल्कुल वैसे ही हुआ था जैसे मैंने तुम्हें बताया था डेव। जब मैं रिसेप्शन पर बात करने गई तो वो मेरे पीछे ही खड़ी थी। मैंने रजिस्टर पर साइन करने के लिए अपने ग्लव्स उतारे और फिर मुझे लगा जैसे मैं वहां अकेली हूँ। मैंने जब इधर उधर देखा तो पाया कि वो दरवाजे से निकलकर बाहर सड़क तक पहुंच गई थी। वो अकेली थी और काफी तेज चल रही थी। मैं जब तक उस दरवाजे से बाहर निकलती तक वो गायब हो चुकी थी। सच बताऊं डेव, मुझे तो बड़ा ही झटका लगा था। सबसे ज्यादा घबराने वाली बात यह थी कि मेरे पास वो सारा पैसा उस वक्त भी पड़ा हुआ था। फिर उसके बाद मैं वापस होटल में गई और मैंने एक लिफाफा मांगा। उसमें पैसे रखकर मैंने कैशियर को उनको संभाल कर रखने के लिए कह दिया। फिर मैं वापस बाहर की सड़क की तरफ भागी और मैंने आसपास उसे ढूंढा। जब वो मुझे नहीं मिली तो आखिर में मैंने तुम्हें फोन मिलाया। ठीक है पॉला, अगर तुम्हें लगता है कि वो अपनी मर्जी से ही यहाँ से गई थी तो फिलहाल के लिए हम इसमें कुछ नहीं कर सकते। अब मेरी बात सुनो, मुझे लगता है कि इस मामले में कहीं कोई बड़ी गड़बड़ तो जरूर है। तुम्हारे जाने के बाद ऑफिस के बाहर वाले कमरे में किसी ने एक चीनी की लाश प्लांट कर दी और फिर पुलिस को खबर कर दी। पॉला एक झटके से सीधे बैठते हुए बोली, एक चीनी की लाश? हाँ, उस चीनी आदमी का गला काट दिया गया था और उसे मरे हुए कुछ अरसा हो चुका था। अगर वो वहां पर मिलता तो हमें लेने के देने पड़ जाते। जैसे ही मैंने उसे वहां देखा, मेरे जहन में बस यही ख्याल आया कि उसे वहां रखा क्यों गया था। क्या कोई हमें फंसाना चाहता था या फिर कोई हमें सावधान कर रहा था? अब चूंकि मेरा फंसने का कोई इरादा नहीं था तो मैंने किसी तरह से उसे उठाया और हमारे फ्लोर के आखिर में मौजूद एक खाली ऑफिस में डाल दिया। जल्दी ही मुझे पता चल गया कि लाश को लेकर जो मैंने सोचा था वो सही था। किसी ने उसे वहां पर प्लांट ही किया था, क्योंकि जब मैं लाश को ऑफिस में डालकर वापस लौटा तो उसके कुछ ही देर बाद तीन पुलिस वाले वहां पर आ गए। वो बहुत गुस्से में लग रहे थे और उसी चीनी को ढूंढ रहे थे। उन्होंने उसे ढूंढने की काफी कोशिश की, लेकिन उनके हाथ कुछ नहीं लगा।
अब अगर मान लो कि वो लाश उनको वहां मिल जाती तो क्या होता? वो मुझे थाने ले जाते और वहां पर मुझे रोक कर रखा जाता। मुझे लगता है कि लाश प्लांट करने का यही मकसद था। वो मुझे सिर्फ इतनी देर तक फंसा कर रखना चाहते थे कि वो मिस डेली को थाम सकें। जब उन पुलिस वालों को मेरे ऊपर चिल्लाने के लिए कुछ नहीं मिला तो वो थोड़ा शांत तो हुए और फिर उन्होंने दोनों दफ्तरों की तलाशी ली। मैं तो उस वक्त बस यही उम्मीद कर रहा था कि उन्हें कुछ ना मिले। ये तो अच्छा हुआ कि मैंने वो छह हज़ार डॉलर तुम्हें दे दिए थे। अगर उनको उस वक्त वहां पर वो मिल जाते तो मुझे उन्हें ये समझाने में बहुत परेशानी होती कि वो पैसे कहाँ से आए थे और क्यों आए थे। चलो अब ये बताओ कि मिस डेली से तुम्हें और क्या क्या पता चला। पॉला ने नामे सिर हिलाते हुए कहा, अरे वो तो कुछ बोलने को राजी ही नहीं थी। मैंने उससे अपने रिकॉर्ड के लिए कुछ आमतौर के सवाल पूछे, लेकिन उसने कहा कि वो सिर्फ तुमसे ही बात करेगी। फ़ेनर ने अपनी स्कॉच खत्म की और सिगरेट के टोटे को बुझा दिया। ये तहकीकात रुकने के कगार पर लग रही है। लगता है हमारे पास पैसे तो आ गए हैं, छह हज़ार डॉलर, लेकिन काम के नाम पर करने के लिए कुछ भी नहीं है। लेकिन डेविड, तुम तो हाथ पर हाथ रखकर बैठने वालों में से नहीं हो, तो फिर हम क्या करेंगे? पॉला ने कहा। अरे क्यों नहीं बैठूं, उसने पैसे तो दे ही दिए हैं ना। और फिर जब मैंने उसका ऐसी जगह जाने का इंतजाम किया था जहां पर वो बिना डरे बात कर सकती थी, तो वो खुद ही भाग गई। तो अब मैं उसके लिए परेशान क्यों हूं? अगर उसे मेरी जरूरत पड़ी तो वो जानती है कि उसे कहाँ आना है। उसी समय एक बुजुर्ग आदमी लाउंज में दाखिल हुआ और उनकी टेबल से कुछ दूर मौजूद एक खाली टेबल पर जाकर बैठ गया। उसका चेहरा पतला था और उसकी नाक और ठोड़ी ही चेहरे पर देखी जा सकती थी। उसके होंठ इतने पतले थे कि उनका होना ना होना बराबर था। पॉला ने उसे उत्सुकता से देखा। उस आदमी की आंखें देखकर ऐसा लग रहा था जैसे वो काफी देर से रोता रहा हो। तभी अचानक फ़ेनर ने पॉला से सवाल किया, तुम्हें ये डेली किस टाइप की लड़की लगी थी? पॉला ने एक पल सोचा, फिर बोलना शुरू किया, वो काफी पढ़ी लिखी लग रही थी। उसके कपड़े भी क्लासी और महंगे थे। वो किसी चीज को लेकर परेशान दिख रही थी। मैं उसकी उम्र के बारे में भी अंदाजा लगा सकती हूँ। वो करीब चौबीस साल की होगी, लेकिन हो सकता है मेरा ये अंदाजा बिल्कुल गलत हो। वो छह साल इधर उधर भी हो सकती है। अगर वो शरीफ लड़की नहीं थी तो इस बात की पूरी गारंटी है कि वो बहुत ही अच्छी एक्ट्रेस थी, क्योंकि शरीफ लड़की की एक्टिंग उसने बहुत अच्छी तरह से की थी। उसने हल्का सा मेकअप किया हुआ था और ऐसा लग रहा था जैसे वो धूप में काफी टाइम बिता रही हो, और वो काफी शर्मीली भी लग रही थी। फ़ेनर पॉला को टोकते हुए बोला, मैं तुम्हारे यही शब्द बोलने का इंतजार कर रहा था। अगर वो इतनी ही शर्मीली थी तो फिर मुझे अपनी चोटें दिखाने के लिए उसने इतनी आसानी से अपने कपड़े कैसे उतार दिए? ये बात तो मुझे तुमने अभी तक बताई ही नहीं थी। पॉला ने उसे घूरते हुए कहा। हाँ, ये बात रह गई थी, मैं तुम्हें पूरी बात बताता हूँ।
तुम्हें उस आदमी के बारे में पता नहीं है जिसका फ़ोन उस वक्त आया था जब मैं उस लड़की से बात कर रहा था। फ़ोन वाले आदमी ने कहा कि वो लड़की पागल है और लड़की को पता नहीं कैसे अंदाज़ा हो गया कि फ़ोन पर कौन था। तभी उसने बिना किसी झिझक के अपने कपड़े उतारने शुरू कर दिए। ये बात मुझे बहुत खटक रही है। ये हरकत उसके कैरेक्टर से मेल नहीं खाती। उसने सीधे अपना कोट और शर्ट उतारा और ऑफ़िस में मेरे सामने खड़ी हो गई। ये चीज़ इस सारी बात में फिट नहीं बैठती है। क्या वाकई उसे किसी ने मारा पीटा था फ़ेनर? हाँ, मारा तो सच में था। उसकी कमर के घाव काफ़ी गहरे थे। हो सकता है फ़ेनर कि उसे ये डर हो कि तुम भी उसे पागल ना समझने लगो, इसीलिए उसने सोचा हो कि अगर वो अपने घाव तुम्हें दिखा देती है तो तुम्हें उसकी बात पर यकीन आ जाएगा। हाँ, हो सकता है पौला की ऐसा ही हो, लेकिन फिर भी मुझे कुछ गड़बड़ तो लग रही है। उधर जब वेटर वहाँ आकर फ़ेनर का ग्लास भर रहा था तो पौला ने एक बार फिर से बुज़ुर्ग की तरफ़ देखा। फिर वो फ़ेनर से बोली, अभी अपने पीछे मत देखना, लेकिन वहाँ पर एक आदमी है जो तुम्हारे अंदर काफ़ी इंटरेस्ट ले रहा है। इससे पहले कि वो आगे कुछ कहती, वो बुज़ुर्ग आदमी उठा और उनकी टेबल तक आ गया। कुछ देर तक वो अनिश्चित सा खड़ा रहा। फिर फ़ेनर से बोला, माफ़ कीजिएगा, क्या आप मिस्टर फ़ेनर हैं? जी हाँ, मेरा नाम लिंडसे है, एंड्रू लिंडसे। मुझे आपकी मदद की ज़रूरत है। मुझे आपसे मिलकर खुशी हुई मिस्टर लिंडसे, लेकिन शायद मैं आपकी कोई मदद नहीं कर पाऊँगा। लिंडसे अब घबराया हुआ सा दिखाई देने लगा। उसकी याचना करती आँखें पहले पौला की तरफ़ और फिर फ़ेनर की तरफ़ घूमी। पौला को उस पर दया आ गई। क्या आप हमारे साथ बैठना चाहेंगे मिस्टर लिंडसे? फ़ेनर ने पौला की तरफ़ आँखें तरेरी, लेकिन उसने नजरअंदाज कर दिया। लिंडसे एक बार थोड़ा झिझका और फिर उनके साथ बैठ गया। उसके बैठते ही पौला ने कहा, मिस्टर फ़ेनर बहुत बिज़ी ज़रूर रहते हैं, लेकिन जहाँ तक मैं जानती हूँ वो कभी किसी परेशान व्यक्ति की मदद के लिए ना नहीं करते हैं। फ़ेनर ने पौला को इस तरह से घूरा मानो उसे अभी कच्चा चबा जाएगा। तुझे तो मैं बाद में देख लूँगा, मन ही मन उसने कहा, लेकिन ऊपर से बोला, अच्छा ठीक है, आपको क्या तकलीफ है? मिस्टर फ़ेनर, मैंने अखबार में पढ़ा है कि कैसे जब ब्लैंडिश नाम की लड़की का किडनैप हुआ था तो आपने उसे ढूंढ निकाला था। मैं भी इसी तरह की परेशानी में हूँ। मेरी बच्ची कल से गायब है। इतना कहते कहते उसकी आँखों से दो आँसू निकलकर उसके गालों पर टपक गए। मिस्टर फ़ेनर, मैं चाहता हूँ कि आप उसे ढूँढने में मेरी मदद करें। इस दुनिया में उसके सिवाय मेरा और कोई नहीं है। भगवान जाने मेरी बच्ची पर क्या बीत रही होगी। आपने पुलिस को खबर की है? जी हाँ। तो फिर ठीक है, पुलिस वाले उसे ढूंढ ही लेंगे। आपको थोड़ा धीरज रखना होगा।
वैसे भी किडनैपिंग एक फेडरल अपराध है और इस मामले में एफबीआई मुझसे बेहतर काम कर सकती है। लेकिन मिस्टर फेनर, मैं माफ़ी चाहूँगा सर, लेकिन मैं इस मामले में आपकी कोई मदद नहीं कर सकता। बुज़ुर्ग का चेहरा किसी निराश बच्चे की तरह सिकुड़ गया। उसने फेनर के कोट की आस्तीन पकड़ी और गिड़गिड़ाते हुए बोला, मिस्टर फेनर, प्लीज़ मेरे लिए ये काम कर दीजिए। आपको ये करके जरा भी पछतावा नहीं होगा। आप जो भी फ़ीस कहें मैं देने के लिए तैयार हूँ। मुझे पूरा यकीन है कि आप पुलिस वालों से जल्दी मेरी बच्ची को ढूंढ लेंगे। मैं आपसे भीख माँगता हूँ, प्लीज़ मेरी बच्ची को बचा लीजिए। देखिए मिस्टर लिंडसे, मैं अपनी मर्ज़ी का मालिक हूँ। मुझे जो काम करना होता है वही करता हूँ और फिलहाल के लिए मेरे पास पहले से ही एक काम है जिसे मुझे करना है। मुझे दुख है कि आपकी बच्ची ने खुद को परेशानी में डाल दिया है, लेकिन मैं इसमें कुछ नहीं कर पाऊँगा। उसने पौला को गर्दन झटक कर वहाँ से चलने का इशारा किया और बिना उसके उठने का इंतजार किए लाउंज से बाहर निकल गया। लिंडसे अब फूट फूट कर रोने लगा। पौला को समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या करे। उसने लिंडसे का कंधा थपथपाया और फिर वो भी खड़ी होकर बाहर निकल गई। जब वो फेनर के नज़दीक पहुँची तो वो गुर्राया, तुम्हें आखिर लगता क्या है पौला? हम लोग यहाँ कोई रैन बसेरा चला रहे हैं? अरे फेनर, उस आदमी की लड़की खो गई है। तुम्हें इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता क्या? नहीं पड़ता। मेरे लिए वो सिर्फ एक सिरदर्दी है। अब सीधे ऑफिस आ जाओ, हमें काम करना है। कभी कभी तो मुझे लगता है फेनर कि तुम अच्छे हो, लेकिन फिर तुम कोई ऐसी हरकत कर देते हो कि मेरा दिमाग वापस घूम जाता है। सच कहूँ तो अभी अगर कोई मुझे फूटी कौड़ी और तुम में से एक चीज चुनने को कहे तो मैं फूटी कौड़ी को ही चुनूँगी। तभी एक लंबा सा युवक एक बड़े लाउंज से बाहर निकला और फेनर के नजदीक आकर बोला, मेरा नाम ग्रॉसेट है और मैं डीए के ऑफिस से हूँ, यानी डिस्ट्रिक्ट अटॉर्नी के ऑफिस से। मुझे आपसे कुछ बात करनी है। फेनर गुर्राया, मैं अभी किसी ज़रूरी काम के लिए निकल रहा हूँ। कल मेरे ऑफिस में आना, अब बात करेंगे। ग्रॉसेट ने बाहर के दरवाजे पर खड़े पुलिस वालों की तरफ इशारा किया और बोला, हम लोग या तो यहाँ पर बात कर सकते हैं या फिर मेरे ऑफिस में। फैसला आपको करना है। ओह, तो ऐसी बात है। चलो फिर यहीं पर बात करते हैं। बोलो, ऐसी क्या मुसीबत आ पड़ी है? फेनर को बिजी देखकर पौला ने कहा, मैं अंदर कुछ भूल आई थी, अभी आती हूँ। वो वापस कॉकटेल लाउंज में चली गई। लिंडसे अभी भी वहाँ सिर झुकाए बैठा था। वो उसकी बगल में बैठ गई और उसे दिलासा देते हुए बोली, मिस्टर लिंडसे, आप ये मत समझिएगा कि मिस्टर फेनर आपका दर्द नहीं समझते। असल में वो किसी वजह से काफ़ी परेशान हैं और इसीलिए थोड़े चिड़चिड़े से हो गए हैं। आप एक काम करिए, मुझे सारे फैक्ट्स बताइए। मैं वादा तो नहीं करती, लेकिन हो सकता है कि मैं मिस्टर फेनर को इस काम के लिए राजी कर लूँ। ये सुनते ही बुजुर्ग की बुझी हुई आंखों में उम्मीद की एक चमक नजर आने लगी। जी हाँ, ज़रूर। बताइए आप क्या जानना चाहती हैं?
भाग तीन। बाहर लाउंज में फेनर ग्रॉसेट के पीछे आकर एक शांत कोने में मौजूद एक टेबल पर बैठ गया। फेनर को ग्रॉसेट विश्वास के काबिल नहीं लगा था, इसीलिए फ़िलहाल वो काफ़ी चौकन्ना था। असल में ग्रॉसेट ज़रूरत से ज़्यादा शिष्ट दिखाई दे रहा था और इसीलिए फेनर को किसी गड़बड़ का आभास हो रहा था। ग्रॉसेट ने सोने का एक पतला सा सिगरेट केस बाहर निकाला और फेनर को सिगरेट पेश की। फिर उसने अपने सोने के लाइटर से दोनों सिगरेटों को जलाया। फिर वो बोला, मैंने आपका लाइसेंस चेक किया है। आप वही हैं जिसने उस ब्लैंडिश किडनैपिंग केस से काफ़ी पैसा कमाया था। उस टाइम आप इस धंधे में नए थे और जहाँ तक मेरी जानकारी है, आपकी माली हालत भी कुछ ज़्यादा अच्छी नहीं थी। बस आपकी किस्मत अच्छी थी। आपको एक मौका मिला जिसे आपने कैश कर लिया और फिर कैंसस से सीधा यहाँ आकर अपना काम जमा लिया। क्यों, मैं सही कह रहा हूँ ना? हाँ, अब तक की कहानी तो ठीक ही है। आगे बोलो। ग्रॉसेट साफ़ समझ रहा था कि फेनर क्या कर रहा है। उसने अपनी बात आगे बढ़ाई। आप पिछले छह महीने से न्यूयॉर्क में हैं और इन छह महीनों में आपने ज़्यादा कुछ नहीं किया है। हाँ तो मुझे जो काम पसंद आता है मैं वही करता हूँ। तुम्हें उससे क्या मतलब है? आज सुबह हमारे पास आपके बारे में एक बड़ी तगड़ी टिप आई है और उसके बाद से हमने उस पूरे ब्लॉक की तलाशी ली है। और जानते हैं हमें क्या मिला? एक चीनी आदमी जिसका खून कर दिया गया है। और जानते हैं वो कहाँ था? वो जो आपके ऑफ़िस के नज़दीक में खाली ऑफ़िस है ना, वहाँ पर ही। कितनी हैरानी की बात है ना? फैनर ने माथे पर बल डाले और बोला, तो तुम मेरा भेजा क्यों चाट रहे हो? क्या चाहते हो? मैं उसके कातिल का पता लगाऊँ? हमें जो टिप मिली थी, उसके हिसाब से तो वो लाश आपके ऑफ़िस में मिलनी चाहिए थी, मिस्टर फेनर। ओहो, तो ये तो बड़े ही दुख की बात हो गई। क्या उन्होंने उसे गलत कमरे में डाल दिया? देखिए मिस्टर फेनर, हमें आपस में लड़ने झगड़ने की ज़रूरत नहीं है। मैं अपने सारे पत्ते आपके सामने खोलने को तैयार हूँ। उस चीनी की हत्या 36 घंटे पहले की गई थी। जिस तरह से वो टिप हमारे पास आई थी, उसी से हम समझ गए थे कि वो किसी को फंसाने के लिए किया गया काम है। फिर भी हमें चेक तो करना ही था। अब बात यह है कि हमारा इस चीनी आदमी में इंटरेस्ट है। हम उसके बारे में कुछ चीज़ें जानना चाहते हैं। अगर आप इस मामले से अपने रिश्ते के बारे में हमें बता दें तो यह हम दोनों के लिए अच्छा रहेगा। फैनर ने अपनी नाक खुजाई। ओ मेरे भाई, सुन, तुम्हारे इस भाषण के बाद तो मेरा मन कर रहा है कि सल्वेशन आर्मी में जाकर ड्रम बजाऊं। अगर मुझे कुछ पता होता तो मैं तुम्हें ज़रूर बता देता। अगर मेरे किसी भी मामले से उस चीनी का कोई लेना देना होता तो वो भी मैं तुम्हें बता देता। लेकिन अफसोस की बात यह है कि ऐसा कुछ भी नहीं है। मेरे ऑफ़िस में कोई चीनी कभी आया ही नहीं। और जहाँ तक रही बात मरे हुए चीनी की, तो मैंने आज तक किसी मरे हुए चीनी को देखा ही नहीं है। और भगवान से यही दुआ करूँगा कि आगे भी कभी ना देखना पड़े। ग्रॉसेट ने फेनर को घूरा और फिर बोला, मैंने सुना था कि आप इसी टाइप के हैं, अपने हिसाब से ही चीज़ों को करते हैं।
जब सारी गुत्थियां सुलझा लेते हैं तभी उसे बाकी लोगों तक आने देते हैं। चलिए, अगर आप ऐसा ही चाहते हैं तो ऐसा ही सही। वैसे अगर हम आपकी कोई मदद कर सकें तो ज़रूर करेंगे, लेकिन एक बात ध्यान में रखिएगा, अगर आपने कोई उल्टी सीधी हरकत की तो हम लोग आपकी ऐसी हालत कर देंगे कि आप उस दिन को कोसेंगे जब न्यूयॉर्क आने का ख्याल आपके मन में आया था। फ़ेनर हंसा और खड़ा होते हुए बोला, चलो ठीक है, सारी बातें साफ हो गईं। अब अगर तुम्हें और कुछ नहीं कहना है तो मैं चलता हूँ, मुझे कुछ ज़रूरी काम है। हाँ ज़रूर मिस्टर फ़ेनर, अपना ख्याल रखिएगा, मैं आपसे जल्दी ही दोबारा मिलूंगा। इतना कहकर वो वहां से बाहर निकल गया। फ़ेनर एग्जिट की तरफ बढ़ने ही लगा था कि तभी पॉला भी वहां आ गई। तुम कहाँ थी अब तक? देखो डेव, मेरी बात ध्यान से सुनना, बिना गुस्सा किए। मैं अंदर मिस्टर लिंडसे से बात कर रही थी। उनकी बेटी के साथ क्या क्या हुआ था इसकी जानकारी मैंने ले ली है। मेरे ख्याल से तुम्हें उस पर एक नज़र मारनी चाहिए। मेरी बात को ध्यान से सुन लो पॉला, अब मैं लिंडसे या उसकी बेटी के बारे में एक भी शब्द और नहीं सुनना चाहता। मेरी उसमें ना कोई रुचि थी, ना है और ना आगे कभी होगी। समझ गई तुम? पॉला ने बुरा सा मुंह बनाया और बोली, जितना दिमाग तुम्हारे अंदर है ना, उसके हिसाब से ये कोई हैरत की बात नहीं है। चलो अब। भाग चार। ऑफिस पहुंचकर फ़ेनर सीधे अपनी कुर्सी पर जाकर बैठ गया। फिर एक सिगरेट सुलगाकर उसने आवाज लगाई, अंदर आओ टल्ली। पॉला अंदर आकर उसकी बगल में जाकर बैठ गई। उसके एक हाथ में पेंसिल थी और दूसरे में नोटबुक। वो लिखने के लिए तैयार दिख रही थी। अरे मुझे चिट्ठी नहीं लिखवानी है, मैं चाहता हूं कि तुम यहाँ बैठकर मेरा साथ दो। पॉला ने अपने दोनों हाथों को अपनी गोद में रख लिया और फिर बड़ी ही मासूमियत से बोली, हाँ हाँ, हुक्म दीजिए मेरे आका, मैं तो आपकी गुलाम हूँ। फ़ेनर ने बोलना शुरू किया, अगर मैं उस लड़की के दिए पैसों को पुलिस वालों को ट्रैक करने को दे दूं तो हो सकता है मुझे कुछ पता चल जाए, लेकिन फिर मुझे सारी बात उन लोगों को बतानी पड़ेगी। अब ग्रॉसेट भी मेरे ऊपर नजर रखे हुए है, तो ऐसे में मैं पुलिस को जो भी बताऊंगा पुलिस वाले ग्रॉसेट को भी बता देंगे। और फिलहाल मुझे लगता है कि हम इस मामले से पुलिस को जितना दूर रखें उतना ही अच्छा होगा। पॉला ने सुनते सुनते दीवार पर टंगी घड़ी पर एक नजर मारी। पांच बजने वाले थे। वो बोली, मेरा घर जाने का टाइम हो रहा है, क्या मैं जाऊं? फ़ेनर अधीरता से बोला, नहीं नहीं, तुम यहीं रुको, तनख्वाह तो तुम मुझसे ही लेती हो ना, तो तुम्हें रुकना ही होगा। पॉला ये सुनकर कुर्सी पर थोड़ा आराम से फैलकर बैठ गई। वो जानती थी कि जब फ़ेनर इस तरह किसी चीज को लेकर उलझन में होता है तो उसका कहा मानना ही ठीक होता है। वो इस मामले के हर एंगल पर ध्यान देगा और साउंड बोर्ड की तरह पॉला का इस्तेमाल करेगा। फ़ेनर बोलता जा रहा था, ये मामला तब तक आगे नहीं बढ़ेगा जब तक कि वो लड़की दोबारा मुझसे कांटेक्ट नहीं करती। मेरे पास आगे बढ़ने को फिलहाल ज्यादा कुछ है भी तो नहीं। पता नहीं वो लड़की कौन है, कहाँ से आई है।
मुझे बस इतना पता है कि उसकी एक बहन है जिसे बारह चीनियों में कुछ इंटरेस्ट है, और अगर आज जिस चीनी की लाश मिली है वो उन्हीं बारह में से एक है, तो अब उसकी बहन के पास रुचि लेने के लिए सिर्फ ग्यारह चीनी ही बचे हैं। और इन सब में सबसे जरूरी सवाल ये है कि उसने मुझे इतना सारा पैसा क्यों दिया और फिर उसके बाद भाग क्यों गई। हो सकता है फ़ेनर उसने किसी ऐसे आदमी को देख लिया हो जिसे वो जानती हो और उसे देखकर वो डर गई हो और इसीलिए वहां से भाग गई हो। हाँ, हो तो सकता है पॉला। क्या तुमने किसी ऐसे आदमी को वहां पर देखा था? तुम जानते हो ना फ़ेनर कि वहां उस टाइम कितनी भीड़ होती है। हाँ, ये तो है, लेकिन अगर वाकई ऐसा कुछ हुआ है तो मुझे लगता है कि मौका मिलते ही वो हमें फिर से फोन करेगी, तो हमें यहाँ रुक कर उसके फोन का इंतजार करना चाहिए, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि जैसे ही वो फोन करे हमें तुरंत इस बात का पता चल जाए। तुम एक काम करो पॉला, घर जाओ और रात के लिए अपना सामान बांध कर ले आओ। तुम बाहर लाउंज में सो जाना। पॉला के गले से एक आह सी निकल गई। हाँ, और तुम अपने घर जाओगे अपने नर्म बिस्तर पर सोने के लिए, है ना? और मैं यहाँ सड़ती रहूंगी। मैं क्या करूंगा इसकी फिलहाल चिंता मत करो। मैं जहां होऊंगा उसका पता तुम्हें देकर जाऊंगा। पॉला गुस्से में भुनभुनाती हुई उठ खड़ी हुई और पैर पटकते हुए बाहर निकल गई। उसकी ये हरकत देखकर फ़ेनर मुस्कुराया और फिर फोन उठाकर एक नंबर मिलाने लगा। जब दूसरी तरफ से फोन उठाया गया तो फ़ेनर ने कहा, डीए ऑफिस, मुझे ग्रॉसेट से बात करनी है। उससे कहिए फ़ेनर का फोन है। कुछ देर बाद उधर से ग्रॉसेट की आवाज आई, क्या बात है फ़ेनर, क्या तुम्हारा मन बदल गया है और अब तुम बात करने को तैयार हो? फिलहाल तो नहीं मेरे दोस्त, मैं बस तुमसे कुछ जानकारी चाहता था। क्या उस चीनी की जेब में तुम्हें कुछ ऐसा मिला था जो मेरे काम आ सके? ग्रॉसेट जोर से हंसा, सच में फ़ेनर, तुम्हारी हिम्मत की दाद देनी पड़ेगी। तुम खुद तो हमें कुछ भी बताने को तैयार हो नहीं और हमसे जानकारी पाने की उम्मीद रखते हो। देखो ग्रॉसेट, फिलहाल ये मामला खुलना शुरू नहीं हुआ है, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है कि जब ये खुलेगा तो कहीं ना कहीं कोई बड़ी गड़बड़ जरूर मिलेगी। मैं बस ये चाहता हूं कि वो बड़ी गड़बड़ होने से पहले ही उसे रोक लूं। देखो फ़ेनर, मैं तुम्हें फिर से चेतावनी दे रहा हूं कि अगर तुम कोई भी जानकारी छुपा रहे हो तो वो तुम्हारे लिए अच्छा नहीं होगा। अगर मुझे बाद में पता चला कि तुमने कोई ऐसी जरूरी बात छिपाई जिसकी वजह से हमारे लिए मुश्किल पैदा हो गई, तो सच कहता हूं तुम्हारी जिंदगी को जहन्नुम बना दूंगा। फ़ेनर थोड़ा सा घबरा गया, लेकिन ऊपर से हिम्मत दिखाते हुए बोला, अरे यार, ये सरकारी धौंस किसी और पर जमाना। तुम जानते हो मुझे अपने क्लाइंट को बचाने का पूरा हक है। फिलहाल तो मैं तुमको यही कह सकता हूं कि अगर तुम मुझे ये जानकारी देते हो तो मेरा यकीन करो, जब भी कोई गड़बड़ शुरू होगी मैं तुम्हें बिना किसी लाग लपेट के सब कुछ सच सच बता दूंगा।
बोलो, अच्छा सौदा है कि नहीं? तुम बहुत ही चालाक हो फेनर, लेकिन वैसे मैं तुम्हें बता दूँ कि जो कुछ मुझे पता है वो तुम्हारे किसी काम का नहीं है। वो सब ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं था। कोई बात नहीं, ये बताओ कि वो उसे अंदर कैसे लेकर आए थे? फेनर ने पूछा। अरे यार, ये काम इतना मुश्किल भी नहीं था। वो उसे एक बड़ी सी लॉन्ड्री बास्केट में डालकर ट्रेड एंट्रेंस से लाए थे। फिर उन्होंने एक खाली ऑफ़िस में उसे बाहर निकाला और तुम्हारे ऑफ़िस में डाल दिया। फेनर ने तुरंत जवाब दिया, मुझसे चालाकी मत करो ग्रॉसेट, वो उसे मेरे ऑफ़िस में नहीं लाए थे, उन्होंने उसे एक खाली ऑफ़िस में छोड़ा था। ये सुनकर ग्रॉसेट इतनी ज़ोर से हंसा कि फेनर को कुछ देर के लिए रिसीवर अपने कान से दूर ले जाना पड़ा। अच्छा चलो ठीक है, क्या किसी ने उन्हें आते जाते देखा था? नहीं फेनर, ये जानकारी मुझे देने के लिए शुक्रिया मेरे दोस्त। मैं तुम्हारी इस मदद को याद रखूँगा और कभी ना कभी सूद समेत इसका बदला उतार दूँगा। इसके अलावा कुछ और, कोई ऐसी बात जो तुम्हें अजीब लगी हो? अजीब तो काफ़ी कुछ था फेनर, लेकिन उसका कोई मतलब नहीं निकलता। किसी ने उसका गला काटा था और फिर दोबारा उसे सिल दिया था। मेरे ख्याल से ये एक चीज़ ही अपने आप में काफ़ी अजीब है। और फिर उसकी पीठ पर कुछ ऐसे निशान भी थे जैसे किसी ने उसे कभी कोड़े से मारा रहा हो। ये बात भी अजीब थी। फेनर एकदम से सीधा खड़ा हो गया। क्या कहा? किसी ने उस चीनी को मारा था? हाँ, उसके शरीर पर चोटों के निशान थे। क्या इस बात का तुम्हारे लिए कोई महत्व है? अभी तो कुछ नहीं कह सकता ग्रॉसेट, लेकिन इससे मुझे कुछ मदद ज़रूर मिली है। Thank you. और फिर फेनर ने रिसीवर क्रेडल पर रख दिया। कुर्सी पर बैठा तो उसका चेहरा पूरी तरह से भावहीन था और आँखों में उलझन के बादल छाए हुए थे। भाग पाँच। कुछ देर बाद पॉला अपना सूटकेस लेकर लौट आई। उसमें से एक किताब निकालकर वो फेनर की मेज के बगल में एक कुर्सी पर आराम से बैठ गई। मैंने तो खाना खा लिया है, अगर तुम्हें जाना है तो जा सकते हो, उसने कहा। फेनर उठ खड़ा हुआ और कमरे से बाहर निकल गया। दरवाजे के ठीक बाहर ही दो लोग कंधे से कंधा मिलाकर अगल बगल खड़े हुए थे। देखने में वो मैक्सिकन लग रहे थे, लेकिन थे नहीं। फिर फेनर को लगा शायद वो लैटिन अमेरिकी हों, लेकिन इस बारे में भी वो पूरी तरह से आश्वस्त नहीं था। दोनों ने एक जैसे कपड़े पहने थे और दोनों का ही दायां हाथ उनके सूट के कोट की भीतरी जेब में डला हुआ था। उनके सूट काले थे और सिर पर काले रंग के फेडोरा हैट थे। दोनों की ही आँखें किसी खूंखार जानवर जैसी तीखी थीं। फेनर ने उनसे पूछा, क्या मुझसे कोई काम है? हाँ, हमें लगा कि एक बार आकर तुमसे मिलना चाहिए, दोनों में से छोटे कद वाले ने जवाब दिया। फेनर पीछे को दफ्तर के अंदर हो गया। पॉला ने कुछ गड़बड़ जानकर फेनर की मेज की दराज खोली और उसके भीतर रखी अड़तीस कैलिबर के रिवॉल्वर को अभी छुआ ही था कि छोटे कद वाला दांत किटकिटाकर बोला, हिलने की कोशिश मत करना। पॉला पीछे को सीधी होकर बैठ गई। उसने अपने दोनों हाथों को अपनी गोद में रख लिया। छोटे कद वाला आदमी फेनर के दफ्तर के बाहरी कमरे में दाखिल हुआ और हर तरफ़ चेक करने लगा। उस वक्त उसके चेहरे पर उलझन के भाव थे।
वो उस अलमारी की तरफ़ गया जहाँ पौला ऑफ़िस की स्टेशनरी रखती थी। उसने अलमारी के अंदर झांका और अपने मतलब की चीज़ वहाँ ना पाकर वो गुर्राते हुए पलटा। अगर तुम दोनों थोड़ा इंतज़ार करो तो हम लोग तुम्हें गर्म खाना और सोने के लिए एक बिस्तर दे सकते हैं। हम चाहते हैं तुम्हें यहाँ अपने घर जैसा ही महसूस हो। फिर उसने अपने नज़दीक रखी एक भारी एस्ट्रे को उठाया और कुछ देर तक उसे निहारता रहा। फिर अचानक से उसने उस एस्ट्रे का प्रहार फेनर के चेहरे पर किया। फेनर ने बचने की कोशिश की, लेकिन बच नहीं पाया। एस्ट्रे का उभरा हुआ कोना फेनर के सिर के ऊपरी हिस्से पर तेज़ी से टकराया। तब तक दूसरा आदमी पौला के पास पहुँच गया था। उसने अपनी जेब से अपनी ऑटोमेटिक बंदूक निकाली और उसकी नाल को पौला की पसलियों पर गड़ा दिया। छोटे कदवाले ने फेनर को धमकाया, अगर कुछ उल्टा सीधा किया तो इस लौंडिया की अंतड़िया यहीं बिखेर देंगे। अब चुपचाप इस दीवार से टेक लगाकर खड़े हो जाओ, मुझे इस जगह की तलाशी लेनी है। फेनर ने अपने कोट की जेब से एक रुमाल निकालकर अपने माथे से बहते हुए खून पर रख लिया और फिर उसके जहन में अचानक उन लोगों की पहचान उभर आई। वो लोग क्यूबन थे। उन दिनों दक्षिण की दिशा में अच्छी खासी दूरी तय करने के बाद अगर कोई वहाँ के किसी भी तटीय कस्बे के वाटर फ्रंट में जाता तो वहाँ उसे काफ़ी क्यूबन मिल सकते थे। फेनर दीवार से कमर टिकाकर खड़ा हो गया और उसने कंधे तक हाथ ऊपर उठा लिए। ऐसा वो सिर्फ़ पौला के वहाँ होने की वजह से कर रहा था, क्योंकि वो जानता था कि उसकी कोई भी ऐसी वैसी हरकत पौला के लिए मुसीबत खड़ी कर सकती थी। छोटे कदवाले ने फेनर की तलाशी ली और फिर बोला, अपना कोट इधर दे। फेनर ने कोट उतारकर उसकी तरफ़ उछाल दिया। वो टेबल के कोने पर जाकर बैठ गया और गौर से कोट की सिलाई को इस तरह से छूकर देखने लगा, जैसे उसे वहाँ कुछ छुपाए जाने का अंदेशा हो। उसने फेनर का बटुआ निकालकर उसकी भी तलाशी ली, फिर कोट को फर्श पर गिरा दिया और वापस फेनर के पास जाकर फिर से उसकी तलाशी लेने लगा। अपनी वांछित चीज़ न मिलने पर वो पीछे को हुआ और उसके मुँह से एक गुराहट निकली। पौला की तरफ़ देखते हुए वो दहाड़ा, एई, अब तू इधर आ। पौला बहुत घबराई हुई थी, लेकिन फिर भी खड़ी होकर उसने कदम आगे बढ़ाए। फिर मज़बूत स्वर में बोली, अपने गंदे हाथ मुझसे दूर ही रखना, समझे? ये सुनकर छोटे कदवाले ने अपने साथी से स्पेनिश में कुछ कहा। उसका साथी फेनर को इशारा करते हुए बोला, ओए, तू इधर आ। फेनर कमरा पार करते हुए पौला की तरफ़ बढ़ा, लेकिन जैसे ही वो छोटे कद वाले क्यूबन के बगल से गुजरा, उसे ऐसे लगा जैसे कोई पहाड़ उसके सिर पर टूट गया हो। उस क्यूबन ने अपनी बंदूक के दस्ते का जोरदार प्रहार उसके सिर पर किया था। फेनर की आँखों के सामने अंधेरा छा गया और वो फर्श पर धराशायी हो गया। पौला ने चिल्लाने की कोशिश की, लेकिन बंदूक वाले ने अपनी बंदूक की नाल उसकी पसलियों पर और ज़ोर से दबा दी।
छोटे कद वाला आदमी उसके नज़दीक पहुँचा और उसने एक ही झटके में पौला की ड्रेस को फाड़ दिया। फिर उसने उसकी तलाशी ली। जब उसे तलाशी में कुछ नहीं मिला तो उसने कमरे की तलाशी लेनी शुरू की। तलाशी के दौरान उसने कमरे की चीज़ों को ज़्यादा नहीं बिखेरा, जिसे देखकर ऐसा लगता था कि वो ऐसे काम पहले भी कई दफ़ा कर चुका था। इसके बाद वो बाहर वाले कमरे में गया और उसने वहाँ की भी अच्छी तरह तलाशी ली। फ़ेनर को उसके चलने फिरने की आवाज़ साफ़ सुनाई दे रही थी, लेकिन वो चाह कर भी कुछ नहीं कर पा रहा था। ऐसा लग रहा था जैसे उसका शरीर जाम हो गया हो। उसने उठने की कोशिश भी की, लेकिन उसके शरीर ने उसकी बात मानने से इनकार कर दिया। उसका पूरा चेहरा खून से लथपथ था। गुस्से, दर्द और बेबसी से वो वहीं ज़मीन पर पड़ा रहा। जब वो दोनों थक हार कर वहाँ से चले गए, उसके काफ़ी देर बाद किसी तरह से फ़ेनर उठकर खड़ा हुआ। एक हाथ से टेबल का सहारा लेकर वो चारों तरफ़ देखने लगा। पौला किसी कपड़े की गठरी की तरह लाउंज में बैठी हुई थी। गुस्से की अधिकता के कारण उसकी आँखों से लगातार आँसू बह रहे थे। जब फेनर की नज़र उस पर पड़ी तो वो ज़ोर से फुफकारी, मुझे इस तरह से मत देखो, डैमिट, मत देखो मुझे। फेनर लड़खड़ाते हुए किसी तरह बाहरी कमरे तक गया और वहाँ जाकर उसने वॉश बेसिन में अपने सिर और मुँह को धोया। फिर उसने कबर्ड से एक आधी भरी हुई स्कॉच की बोतल और दो ग्लास निकाले। एक बड़ा पैग बनाकर वो उसे एक ही सांस में गटक गया। दूसरा पैग उसने ले जाकर पौला को दिया, लेकिन वो अभी भी इतने गुस्से में थी कि उसने उस पैग को लेकर फेनर के ही मुँह पर फेंक दिया। फिर वो और भी ज़ोर ज़ोर से रोने लगी। कुछ देर रोने के बाद वो फिर से गुस्से से फुफकारी, तुम्हें लगता है तुम बहुत खतरनाक आदमी हो। तुम्हें क्या लगता है, बड़े काबिल हो तुम? दो गली के गुंडों ने आकर हमारा ये हाल कर दिया और तुम बस पड़े देखते रहे। सच में डेव, तुम पहले से बहुत ही बदतर हो चुके हो, कमज़ोर और बुजदिल। तुमने देखा ना, जब तुम वहाँ पड़े थे तो उन्होंने मेरे साथ क्या किया? मैं तुम्हारे साथ इसलिए काम कर रही थी क्योंकि मैं सोचती थी कि तुम अपना और मेरा दोनों का ख्याल रख सकते हो, लेकिन मैं गलत थी। खाली बैठे बैठे तुम एकदम कमज़ोर हो चुके हो, चूहे बनकर रह गए हो तुम। उन्होंने मेरे साथ बदसलूकी की और तुमने क्या किया? उनके जाने का इंतज़ार, और फिर तुम किसी कीड़े की तरह रेंगते हुए बस अपनी बोतल तक चले गए। सच कहती हूँ डेव, मैं तुमसे कोई रिश्ता नहीं रखना चाहती। मैं आज ही यहाँ से काम छोड़कर जा रही हूँ। काफ़ी देर तक पौला अपनी भड़ास निकालती रही। फेनर चुपचाप बैठा सुनता रहा। फिर उसने कहा, तुम बिल्कुल ठीक कह रही हो पौला, मुझे यहाँ बैठे रहने की आदत हो गई है, लेकिन अभी मुझे छोड़कर जाने की बात मत करो। तुम ऐसा करो, एक दो दिन की छुट्टी ले लो, ऑफ़िस बंद कर दो। कुछ दिनों तक मैं बहुत बिज़ी रहने वाला हूँ। इसके बाद फेनर ने झटके से अपनी मेज़ की दराज खोली और वहाँ से अपने रिवॉल्वर निकालकर उसे अपनी पैंट में खोंस लिया। फिर ऑफ़िस का दरवाज़ा बंद करके वो वहाँ से बाहर निकल गया। भाग छः।
एक घंटे बाद फेनर ने नहा धोकर और कपड़े बदलकर अपनी हालत सुधार ली थी। उसने एक टैक्सी रुकवाई और उसमें बैठकर डाउनटाउन के एक पते की तरफ़ बढ़ गया। सेवेंथ एवेन्यू से एक तेज मोड़ काटते हुए उसकी कैब एक ऐसी गली में जाकर रुक गई जहाँ शोरगुल मचा हुआ था। किराया चुकाकर वो कैब से उतरा और फुटपाथ पार करके एक बिल्डिंग में दाखिल हो गया। पुरानी घिसी पिटी सीढ़ियों को भागकर पार करने के बाद उसने एक दरवाजे की घंटी बजाई। एक बूढ़ी और शक्ल से ही काइयाँ दिखने वाली औरत ने दरवाजे को चेन से अटकाकर खोला और आँखें सिकोड़कर उसे देखने लगी। आइक है क्या? फेनर ने उससे पूछा। तुम कौन? फेनर। बुढ़िया ने चेन हटा दी और दरवाज़ा खोलते हुए बोली, ध्यान से जाना मिस्टर, आइक आज काफ़ी बेचैन लग रहा है। फेनर उसके बगल से होते हुए जीने पर चढ़ने लगा। हर तरफ़ बासी खाने की बदबू और गंदगी फैली हुई थी। सीढ़ियाँ खत्म हुई तो फेनर ने एक दूसरा दरवाज़ा खटखटाया। अंदर से लोगों के फुसफुसाने की आवाज़ सुनाई दी और फिर अचानक सब शांत हो गया। कुछ देर बाद जब दरवाज़ा खुला तो उसके सामने एक पतला लेकिन मज़बूत शरीर वाला लड़का खड़ा था। उसने फेनर को देखा और बोला, क्या चाहिए? आइक से कहो मुझे उससे मिलना है। मेरा नाम फेनर है। दो पल बाद लड़के ने वापस आकर उसे अंदर आने का इशारा किया। आइक बुश चार लोगों के साथ एक टेबल पर बैठा हुआ पोकर खेल रहा था। फेनर उसके पीछे जाकर खड़ा हो गया। दूसरे लोगों ने उसे संदिग्ध नज़रों से देखा तो ज़रूर, लेकिन अपना खेल खेलना जारी रखा। बुश बड़े ही गौर से अपने पत्ते देख रहा था। वो एक लंबा चौड़ा मोटा आदमी था, जिसका फूला हुआ चेहरा लाल था। उसकी मोटी उंगलियों में फंसे पत्ते डोमिनोज सेट की तरह लग रहे थे। फेनर कुछ देर तक उसे खेलते हुए देखता रहा, फिर झुककर उसके कान में फुसफुसाया, तुम अब बुरी तरह से पिटने वाले हो। बुश ने अपने पत्तों को नीचे पटक दिया, फिर वो अपनी सीट से खड़ा हुआ और फेनर को लेकर कमरे की दूसरी तरफ़ चला गया। तुम्हें क्या चाहिए फेनर? फेनर धीरे से बोला, दो क्यूबन आदमी। दोनों ने ही काले कपड़े, काले हैट, सफ़ेद कमीज और चमकीली टाइयाँ पहनी हुई थीं। काले जूते पहने थे और दोनों ही मवाली हैं, दोनों के पास बंदूकें थीं। आइक ने इनकार में सिर हिलाते हुए कहा, मैं इनको नहीं जानता, यहाँ के लड़के नहीं लग रहे हैं। तो फिर पता करो आइक कि ये लड़के कौन हैं, मुझे जल्दी से जल्दी उन तक पहुँचना है। अरे ऐसा क्या कर दिया उन्होंने, मेरा गेम बीच में छुड़वा दिया है तुमने। फेनर ने अपने चेहरे की तरफ़ इशारा करते हुए कहा, ये देखो, ये दिया है उन्होंने मुझे। वो दोनों मेरे ऑफ़िस में आए और उन्होंने मुझे ये तोहफा दिया। ओला के साथ बदतमीजी की और फिर भाग गए। आइक की आँखें हैरत से चौड़ी हो गईं। एक मिनट रुको, उसने कहा, और वो कमरे में दूसरी तरफ़ रखे फ़ोन के पास चला गया। फ़ोन उठाकर वो काफ़ी देर तक कुछ फुसफुसाता रहा। बात पूरी होने पर उसने फेनर को अपने पास आने का इशारा किया। पता चल गया है फेनर, वो दोनों पाँच दिनों से यहाँ पर हैं। किसी को नहीं पता कि वो कमबख्त कौन है। ब्रुकलिन की तरफ़ उन्होंने ठिकाना बनाया हुआ है। पता ये रहा उनका। लगता है कि उन्होंने एक फर्निश्ड घर लिया है। वो पैसे वाले हैं और ये कोई नहीं जानता कि उनका धंधा क्या है। फेनर ने आगे बढ़कर कागज़ का वो पुर्जा उठाया जिस पर आइक ने पता लिखा था। वो जाने के लिए पलट ही रहा था कि आइक बोला, तुम लड़ने जा रहे हो? एक दो लड़के चाहिए क्या? नहीं, मैं संभाल लूँगा। फिर उसने आइक के कंधे को थपथपाया और बाहर निकल गया। बाहर टैक्सी खड़ी उसका इंतज़ार कर रही थी। फेनर जब सीढ़ियाँ उतर रहा था तो ड्राइवर खिड़की से सिर निकालते हुए बोला, मुझे लगा था कि ये आपका घर नहीं है तो मैंने सोचा इंतज़ार ही कर लेता हूँ। बताइए अब कहाँ जाना है? फेनर दरवाज़ा खोलते हुए बोला, तुम काफ़ी होशियार बंदे हो, दूर तक जाओगे। काम क्या किसी मेल ऑर्डर कोर्स से सीख रहे हो? अरे साहब, आजकल धंधा मंदा चल रहा है, दिमाग का इस्तेमाल करना ही पड़ता है। बताइए कहाँ चलेंगे? ब्रुकलिन पुल के दूसरी तरफ़, बाकी रास्ता मैं पैदल ही तय करूँगा। टैक्सी तुरंत आगे बढ़ गई। ड्राइवर ने उत्सुकता से पूछा, किसी के साथ लड़ाई झगड़ा हुआ है क्या आपका? अरे नहीं, वो मेरी आंटी फैनी है ना, वो जरा नाराज़ हो गई थी बस। बड़ी सख्त मिजाज औरत है। जिस वक्त उन लोगों ने ब्रुकलिन का पुल पार किया, तक अंधेरा घिर आया था। फेनर ने किराया चुकाया और टैक्सी से उतरकर नज़दीकी बार में दाखिल हो गया। वहाँ पर उसने एक क्लब सैंडविच और एक 80 एमएल राय का पैग लिया। फिर उसने अपनी वेट्रेस से ये पता लगाने को कहा कि वो घर कहाँ पर था। लड़की ने काफ़ी मेहनत की और नक्शे में वो घर फेनर को दिखाया। अपना नाश्ता खत्म करने के बाद फेनर बिल चुकाकर बाहर आ गया। दस मिनट बाद वो अपनी मंजिल के सामने खड़ा था। ये एक संकरी सी गली थी और जिस घर में उसे जाना था वो गली के कोने पर था। ये एक दो मंजिला मकान था। उसके आगे झाड़ियों का ऐसा बाड़ा बना था जिसने आगे के दरवाजे को पूरी तरह से ढक लिया था। किसी भी खिड़की में रोशनी नहीं दिखाई दे रही थी। फेनर घूमकर घर के पीछे की तरफ़ गया, लेकिन वहाँ भी कोई रोशनी दिखाई नहीं दी। वहाँ एक खिड़की ज़रूर थी जो कि ऊपर से कुछ इंच खुली हुई थी। उसने एक छोटी सी टॉर्च से खिड़की के अंदर रोशनी डाली तो उसे एक कमरा दिखा। वहाँ कुछ भी नहीं था। फर्श लकड़ी का बना हुआ था और उस पर जमी धूल वो आसानी से देख पा रहा था। खिड़की को पूरी तरह खोलकर अंदर दाखिल होने में उसे बस कुछ ही सेकंड लगे। वो इस बात का खास ध्यान रख रहा था कि ज़्यादा शोर ना हो और इस कारण फर्श पर बहुत धीरे धीरे फूंक फूंक कर कदम रख रहा था। दरवाजे तक पहुंचकर उसने बिल्कुल बिना कोई आवाज़ किए उसे धीरे से खोला। वहाँ से वो एक छोटे से हॉल में दाखिल हो गया। टॉर्च की रोशनी में उसने देखा कि हॉल में कालीन बिछा हुआ था और एक बड़ी अलमारी भी वहाँ रखी थी। सामने की तरफ़ सीढ़ियाँ थीं जो ऊपर जा रही थीं। वो खड़े होकर कुछ सुनने की कोशिश करने लगा, लेकिन उसे कोई भी आवाज़ नहीं सुनाई दी। अपनी रिवॉल्वर हाथ में लेकर वो सीढ़ियाँ चढ़ने लगा। उसके चेहरे की मांसपेशियाँ तनी हुई थीं। सीढ़ियों के खत्म होने पर वो एक बार फिर से रुका और आहट लेने की कोशिश की। उसे कुछ सुनाई तो नहीं दिया, लेकिन एक हल्की सी जानी पहचानी बदबू उसकी नाक से टकराई। अपनी नाक को सिकोड़कर उसने सोचा कि ये बदबू किस चीज़ की हो सकती थी।
उसके सामने अब तीन दरवाजे मौजूद थे। उसने सबसे पहले बीच वाले में जाने की सोची। धीरे से हैंडल को घुमाकर उसने दरवाज़ा खोला और अंदर घुस गया। बदबू अब और भी तेज हो गई थी। ये बदबू उसे किसी कसाई की दुकान की याद दिला रही थी। दरवाजे पर एक पल रुककर उसने कोई आवाज़ सुनने की कोशिश की। जब उसे कमरे के खाली होने का यकीन हो गया तो वो अंदर गया और उसने अपने पीछे दरवाज़ा बंद कर लिया। टॉर्च की मदद से उसने लाइट का स्विच खोलकर लाइट ऑन कर दी। उस कमरे में रहने के लिए ज़रूरी सभी साजो सामान मौजूद थे। वो मुड़ा और उसने चाबी को घुमाकर ताले को बंद कर दिया। अब वो किसी भी तरह की असावधानी नहीं बरतना चाहता था। इसके बाद सोच में डूबा हुआ वो कमरे में टहलने लगा। ये किसी औरत का कमरा मालूम होता था। ड्रेसिंग टेबल पर वो सारी आम चीज़ें रखी थीं जिनकी ज़रूरत किसी औरत को हो सकती थी। बिस्तर छोटा था और एक बड़ा नाइट ड्रेस केस था जो दिखने में किसी सुनहरे बालों वाली गुड़िया की तरह से था। वो उस बिस्तर पर पड़ा हुआ था। वहाँ पर एक कपड़ों की अलमारी थी। फ़ेनर उसकी तरफ़ बढ़ गया। अलमारी खोलने पर उसने पाया कि उसके अंदर सिर्फ़ एक ही ड्रेस मौजूद थी जो एक खूंटी पर टंगी हुई थी। इसके अलावा वहाँ पर और कुछ नहीं था, लेकिन फ़ेनर को अब किसी और चीज़ की ज़रूरत भी नहीं थी। ये कपड़े वही कपड़े थे जो मैरियन डेली ने उस वक्त पहने थे जब वो उससे मिलने उसके ऑफ़िस आई थी। फ़ेनर ने वो ड्रेस खूंटी से उतारी और उसे बिस्तर पर डाल दिया। जब उसने दराजों की तलाशी ली तो उसके अंदर एक नई तरह का जोश भर गया। सबसे ऊपर वाली ड्रॉर में उसे वो हैट दिखा जो वो लड़की पहनकर आई थी। उसने उसे भी निकालकर बिस्तर पर फेंक दिया। दूसरी दराज में उसे कुछ अंडरगारमेंट्स, एक सस्पेंडर गर्डल, स्टॉकिंग्स और कुछ जूते मिले। उसने वो सब भी निकालकर बिस्तर पर डाल दिए। फिर वो ड्रेसिंग टेबल के सामने गया और उसने उसकी दराज को खोला। उसमें लड़की का हैंडबैग ठूंसा हुआ था। उसने हैंडबैग निकाला और बिस्तर पर बैठकर उसे खोलकर चेक करने लगा। उसके अंदर के सारे सामान को उसने बिस्तर पर बिखेर लिया। औरतें परसों में अक्सर जो कूड़ा लेकर चलती हैं, वो सब अब एक छोटे से ढेर के रूप में वहाँ बिखरा हुआ था। उसने उस ढेर को उंगली से थोड़ा हिलाया और फिर दोबारा से बैग के अंदर कुछ तलाशने लगा। बैग तो बिल्कुल खाली था, लेकिन एक जगह पर उसे सिलाई थोड़ी उधड़ी हुई लगी। उसने वहाँ उंगली डालकर उसे पूरी तरह फाड़ दिया। अंदर एक तुड़ा मुड़ा कागज़ का टुकड़ा था। या तो इसे वहाँ छिपाया गया था या फिर वो अपने आप ही सिलाई की उधड़ी हुई जगह से अंदर चला गया था। जब उसने उस टुकड़े को बाहर निकालकर देखा तो पाया कि वो एक खत था जो नोटबुक के किसी पन्ने पर बड़ी ही बेतरतीबी से घसीट कर लिखा हुआ था। उसमें लिखा था, की वेस्ट, प्यारी मैरियन, घबराना नहीं। नोलन ने मेरी मदद करने का वादा किया है। टीओ को अभी कुछ भी पता नहीं चला है। मुझे लगता है सब कुछ अच्छा ही होगा। खत में नीचे लिखने वाले का नाम नहीं था। फ़ेनर ने खत को सावधानी से मोड़ा और उसे अपने सिगरेट केस में रख लिया। कुछ देर तक वो बिस्तर पर बैठा सोचता रहा। की वेस्ट और दो क्यूबन आदमी। चीज़ों के तार अब जुड़ने लगे थे।
वो फुर्ती से खड़ा हुआ और उसने उस कमरे की अच्छी तरह से तलाशी ली, लेकिन उसे और कोई काम की चीज़ नहीं मिली। लाइट बंद करके दरवाज़ा खोलकर वो फिर से गलियारे में आ गया। अब वो बाईं तरफ़ वाले कमरे में गया। ये एक ठीक ठाक से आकार का बाथरूम था। वहाँ पर इतनी तेज बदबू फैली हुई थी कि फैनर को उबकाई आने लगी। अब तक वो उस बदबू को अच्छी तरह से पहचान चुका था और इसीलिए बाथरूम की लाइट जलाने की हिम्मत अपने अंदर बटोर रहा था। उसने बड़ी ही सावधानी से बटन दबाया और बाथरूम में रोशनी हो गई। इस वक्त ये बाथरूम बिल्कुल वैसा दिख रहा था जैसे कोई भी बूचड़खाना दिखता है। बाथ टब दीवार से सटकर लगा हुआ था और उसे ढकने वाली चादर पर खून के धब्बे पड़े थे। पूरी दीवार खून से लाल थी और टब के बगल में मौजूद फर्श भी पूरी तरह से लाल पड़ा हुआ था। बाथ टब के पास एक मेज थी जिसके ऊपर खून से तर एक तौलिया पड़ा था। तौलिए के नीचे कोई चीज़ थी। फैनर ने धीरे से एक कदम आगे बढ़कर अपनी बंदूक की नाल से तौलिए को हटा दिया। एक सफ़ेद कटी हुई सुडौल बाह टेबल से लुढ़क कर उसके पैरों के सामने गिर पड़ी। फैनर को कंपकपी सी आ गई। उसे लगा कि उसे उल्टी हो जाएगी, लेकिन उसने किसी तरह अपने ऊपर काबू पाया। उसने गौर से उस बाह को देखा। वो एक पतली लंबी बाह थी जिसकी उंगलियों को मैनिक्योर से तराशा गया था। निस्संदेह ये किसी लड़की की बाह थी। फिर वो धीरे से आगे बढ़ा और उसने टब पर फैली उस चादर को हटाया। वो खुद को एक मज़बूत दिल का इंसान समझता था। उसने कई सालों तक अखबार में काम किया था और इसीलिए अकाल मौत उसके लिए कोई नई बात नहीं थी। हिंसा तो उसके लिए बस एक खबर बनकर रह गई थी। लेकिन टब के अंदर जो नज़ारा उसे दिखाई दिया, उसने उसके सारे कसबल ढीले कर दिए। उसे शायद झटका ज़्यादा इसलिए भी लगा था क्योंकि वो किसी अनजान की लाश नहीं थी। वो उसकी क्लाइंट थी और कुछ ही घंटे पहले वो एक जीती जागती लड़की हुआ करती थी। बाथ टब पर पड़ी लाश ने उसे बता दिया था कि वो लाश की पहचान को लेकर गलती नहीं कर रहा था। लड़की के शरीर पर अभी भी वो चोटें मौजूद थीं जो लड़की ने सुबह उसे दिखाई थीं। फैनर ने चादर वहीं छोड़ दी और बाथरूम से बाहर निकल आया। दीवार के सहारे टेक लगाकर वो गहरी गहरी साँसें लेने लगा। फिलहाल वो कुछ भी सोचने समझने की हालत में नहीं था। कुछ देर बाद खुद पर थोड़ा काबू पाकर उसने अपने चेहरे पर आए पसीने को पहुँचा और सीढ़ियों की तरफ़ बढ़ने लगा। ग्रोसेट को इस चीज़ की जानकारी देना अब ज़रूरी हो गया था। साथ ही उन दो क्यूबन मवालियों को पकड़ना भी। कुछ देर खड़ा रहकर वो इस बारे में सोचता रहा और फिर उसके दिमाग में एक बात आई। लाश की एक बाह और एक टांग गायब थी। उसका सिर भी गायब था। इसका सीधा सा मतलब ये था कि वो लोग लाश के टुकड़ों को कहीं ठिकाने लगा रहे थे और बाकी के हिस्से लेने के लिए भी वो जल्दी ही लौटने वाले होंगे। फैनर की आँखें सिकुड़ गईं। अब उसे केवल उनके लौटने का इंतज़ार करना था और फिर उनकी ऐसी तैसी करनी थी।
वो अभी इस चीज़ को लेकर अपना मन बना भी नहीं पाया था कि उसे फ़ोन ढूंढकर ग्रॉसेट को कॉल करना है या फिर रुककर खुद इस मामले से जूझना है। तभी उसे बाहर किसी गाड़ी के चरमरा कर रुकने और फिर दरवाज़ा बंद होने की आवाज़ सुनाई दी। वो चुपचाप वापस बेडरूम में चला गया और अपनी बंदूक को निकालकर अपने हाथ में पकड़ लिया। एक पल बाद सामने का दरवाज़ा खुला और फिर उसके बंद होने की आवाज़ आई। हॉल का बल्ब जला दिया गया। वो कमरे से बाहर निकला और रेलिंग से नीचे झांकने लगा। दोनों ही क्यूबन नीचे हॉल में खड़े थे और दोनों के ही हाथ में एक एक बड़ा सूटकेस मौजूद था। उसने देखा कि वो एक दूसरे की तरफ़ देखकर कुछ इशारा कर रहे थे। छोटे वाले ने दूसरे से धीमे से कुछ कहा तो दूसरे ने अपना सूटकेस नीचे रखा और बड़ी ही फुर्ती से सीढ़ियाँ चढ़ने लगा। वो इतनी तेज़ी से ऊपर आया कि फैनर को पीछे हटने तक का मौका नहीं मिला। सीढ़ी के मोड़ पर जैसे ही वो क्यूबन मुड़ा, उसकी नज़र फैनर पर पड़ गई। उसने तेज़ी से अपने कोट की जेब में हाथ डाला, लेकिन फैनर ने बिना वक्त गंवाए तीन गोलियाँ उसके शरीर में दाग दी। गोली लगते ही उसने एक सिसकारी सी ली और सीढ़ियों पर ही झुक सा गया। फैनर फुर्ती से आगे बढ़ा और उसने उसे धक्का देकर किनारे को कर दिया। फिर वो सीढ़ियों से छोटे वाले क्यूबन पर ऐसे कूदा जैसे कोई गोताखोर पानी में छलांग लगा रहा हो। फैनर का अठासी किलो का शरीर किसी गोले की तरह उस क्यूबन से टकराया। अब दोनों ही ज़मीन पर थे। ये टक्कर इतनी ज़बरदस्त थी कि फैनर का सिर कुछ देर तक घूमता रहा। क्यूबन उसके नीचे कुचला हुआ पड़ा था। टकराने के दौरान फैनर की गन उसके हाथ से छिटक कर दूर जा चुकी थी। फैनर ने धीरे से खड़े होने की कोशिश की और क्यूबन को अपने पैर से टहुका मारा, लेकिन वो हिला भी नहीं। फैनर ने उसे ध्यान से देखा तो उसे समझ में आया कि उसकी गर्दन टूट चुकी थी। घुटनों के बल बैठकर उसने क्यूबन की तलाशी ली, लेकिन उसे कुछ नहीं मिला। वहाँ पर जो सूटकेस पड़ा था वो भी खाली था। हाँ, उसके अंदर खून के दाग ज़रूर मौजूद थे। फैनर ने अपनी बंदूक उठाई और फिर सावधानी से दूसरे क्यूबन की तरफ़ बढ़ा। वो भी कब का ठंडा हो चुका था। वो एक कोने में मुड़ा तुड़ा सा बैठा था और उसके होंठ दर्द के कारण खींचे हुए थे। उसकी तलाशी में भी फैनर को कुछ नहीं मिला। अब जितनी जल्दी हो सके यहाँ से निकल जाने में ही फैनर को भलाई दिखाई दे रही थी। उसने हॉल की लाइट बंद की और दरवाज़ा खोलकर घर के बाहर आ गया। बाहर उनकी गाड़ी अभी भी खड़ी थी। उसमें कोई नहीं था, लेकिन फैनर ने उसे नहीं छेड़ा। गली से निकलकर वो मेन रोड तक गया और वहाँ से एक टैक्सी पकड़कर अपने ऑफ़िस पहुँच गया। टैक्सी में बैठे बैठे ही उसने आगे की प्लानिंग बना ली थी। ऑफ़िस पहुंचकर उसने पाया कि पौला अभी भी वहीं बैठी हुई थी। तुम घर क्यों नहीं गई? क्योंकि उसका फ़ोन आ सकता था। पौला ने फ़ोन की तरफ़ इशारा करते हुए धीरे से कहा। जब फैनर थका हुआ सा उसकी बगल में जाकर बैठा तो वो धीरे से बोली, डेव, I am sorry, मुझे माफ़ कर दो प्लीज़। मैंने तुम्हें कुछ ज़्यादा ही सुना दिया। कोई बात नहीं पॉला, तुमने अपने मन का गुबार निकालकर बहुत अच्छा किया। अब उस बारे में सोचने से कोई फ़ायदा नहीं है। फ़िलहाल काफ़ी चीज़ें हो रही हैं। उन दोनों क्यूबनों ने उस लड़की को पकड़ लिया और फिर उसे मार दिया है। मैंने उन्हें उसकी लाश के टुकड़ों को ले जाते हुए पकड़ा है। वो दोनों भी मर चुके हैं। मैंने ही उन्हें मारा है। अब हमें पुलिस को इस सारे मामले से दूर रखना है। ये मामला अब मेरे और उसके बीच का है जिसने इसकी शुरुआत की है। वो दोनों मवाली तो बस उसके प्यादे थे। असली मालिक तो कोई और ही है। ये देखो जरा। फेनर ने उस लड़की के पर्स से मिले खत को पॉला को थमा दिया। उसे पढ़कर वो बोली, की वेस्ट? हाँ, की वेस्ट। कुछ पल्ले पड़ा इससे? पॉला के चेहरे पर उलझन के भाव थे। देखो, वो लड़की अपनी बहन का पता लगवाना चाहती थी। उसने कहा था कि उसे नहीं पता उसकी बहन कहाँ है, लेकिन उसने मुझे की वेस्ट के बारे में कुछ क्यों नहीं बताया? मुझे तो लगता है कि ये चिट्ठी वहां पर प्लांट की गई है। इस पूरे मामले में कोई ना कोई बड़ा झोल तो जरूर है। और ये पीओ और नुओलन कौन है? मुझे कुछ नहीं पता पॉला, लेकिन मैं पता लगा कर रहूंगा। मेरे पास उस लड़की के छह हजार डॉलर पड़े हुए हैं और अगर मुझे वो सारे डॉलर खर्च भी करने पड़े तो भी मैं ये सब पता लगा कर ही रहूंगा। फिर वो फोन तक गया और उसने एक नंबर मिलाया। आइक को अब तक जो माल देता आया हूं ना मैं, अब उसे वसूलने का टाइम आ गया है, उसने पॉला से कहा। लाइन कनेक्ट होने पर उसने फोन पर आइक को बुलाने के लिए कहा। कुछ पल बाद ही उसे उधर से आइक की आवाज़ सुनाई दी। वो अपने खेल में विघ्न पड़ने से काफी गुस्से में था। फेनर ने अधीर होते हुए कहा, अपने खेल को भाड़ में झोंक अभी। जो काम मैं कह रहा हूं वो सबसे जरूरी है। मुझे एक ऐसे बंदे का नाम चाहिए जिससे मैं की वेस्ट में जाकर मिल सकूं। तुम वहां किसी को जानते हो? बंदा ऐसा होना चाहिए जिसकी पहचान वहां के ताकतवर लोगों से हो। आइक भुनभुनाया, मैं की वेस्ट में किसी को नहीं जानता। तो ऐसे किसी को ढूंढ जो जानता हो और पता करके फिर मुझे फोन कर। मैं इंतजार कर रहा हूं, कहकर फेनर ने गुस्से से रिसीवर क्रेडल पर पटक दिया। पॉला ने सवाल किया, क्या तुम की वेस्ट जा रहे हो? हाँ, मुझे पता है वो जगह काफी दूर है, लेकिन मुझे लगता है कि ये मामला वहीं निपटेगा, इसीलिए मैं एक बार जाकर तसल्ली करना चाहता हूँ। क्या मैं भी चलूं? नहीं, तुम यहीं पर रुको। अगर मुझे लगेगा कि वहां कुछ होने वाला है तो मैं तुम्हें बुला लूंगा। अभी तो मुझे तुम्हारी यहीं जरूरत है। ग्रॉसेट का भी तो ध्यान रखना है। उसे कहना कि मैं कुछ दिनों के लिए शहर से बाहर गया हूँ और तुम नहीं जानते कि कहाँ गया हूँ। तब तक तुम मेरे घर जाकर मेरा बैग पैक कर दो। पॉला के जाने के बाद फेनर ने पैन अमेरिकन एयरलाइंस का टाइम टेबल चेक किया। फ्लोरिडा का एक प्लेन साढ़े बारह बजे का था। ग्यारह बजकर पांच मिनट हो चुके थे। अगर आइक जल्दी फोन कर दे तो वो इस फ्लाइट को पकड़ सकता था।
फ़ेनर कुर्सी पर बैठकर इंतज़ार करने लगा। बीस मिनट बाद फ़ोन बजा। आइक ने सीधे सीधे मतलब की बात पर आते हुए कहा, तुम वहाँ बक नाइटिंगेल नाम के आदमी से मिलना। वो वहाँ के हर एक धंधे में शामिल है, लेकिन उसके साथ थोड़ा तमीज से पेश आना, क्योंकि उसे गुस्सा बड़ी जल्दी आ जाता है। वो तो मुझे भी आता है। मेरे बारे में उसे बता दो और उससे कहो कि डेव रॉस नाम का आदमी अगली फ़्लाइट से वहाँ आएगा और वो कुछ लोगों से मिलना चाहता है। उसे मेरे बारे में कुछ ऐसा बताना जिससे उसके ऊपर बड़ा तगड़ा सा इंप्रेशन पड़ जाए और मैं पौला से कह दूँगा कि इस काम के एवज में पाँच सौ डॉलर का चेक काट कर तुम्हें दे दे। हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल, मैं सारा इंतज़ाम कर दूँगा, कहकर आइक ने फ़ोन काट दिया। फ़ेनर ने एक दूसरा नंबर मिलाया। पौला, तुम जल्दी से मेरा सामान पैक कर दो, मैं साढ़े बारह की फ़्लाइट पकड़ रहा हूँ और जितनी जल्दी हो सके मुझे एयरपोर्ट पर मिलना। फिर फेनर ने ड्रॉर खोली, चेकबुक निकाली और पाँच ब्लैंक चेक काट कर अपने पास रख लिए। फिर अपना हैट और कोट पहनकर एक बार ध्यान से पूरे ऑफ़िस पर नज़र डाली। हर एक चीज़ से संतुष्ट होकर उसने लाइट बंद की और दरवाज़ा बंद करते हुए बाहर को निकल गया। अध्याय दो। फेनर नौ बजे के करीब की वेस्ट पहुँचा। उसने पास के एक होटल में चेक इन किया, फिर अपने कमरे में जाकर नहाकर और कुछ खाकर सो गया। साढ़े ग्यारह बजे वो होटल से बाहर निकला। दक्षिण की तरफ़ बढ़ते हुए वो रोजवेल्ट बुलेवार्ड से होते हुए जा रहा था। इस जगह पर भयंकर गर्मी थी और इस वक्त वो बस यही सोच रहा था कि गर्मी के लिए उसे कुछ न कुछ ज़रूर करना होगा, वरना उसका काम नहीं चलेगा। एक टैक्सी को रोककर उसने बक नाइटिंगेल के पते पर चलने को कहा। कुछ ही पलों बाद वो अपनी मंजिल पर था। ये एक बहुत ही साफ़ सुथरी सी दुकान थी जिसकी खिड़कियाँ चमचमा रही थीं। दाईं तरफ़ की खिड़की पर एक छोटा सा सफ़ेद रंग का ताबूत रखा हुआ था। एक दूसरी खिड़की में चांदी का एक अस्थि कलश रखा हुआ था। फेनर ने दुकान के साइन बोर्ड को पढ़ा, बी नाइटिंगेल का फ्यूनरल पार्लर। बढ़िया, अच्छा ठिकाना बनाया है, फेनर ने मन ही मन सोचा। फिर वो दुकान के भीतर दाखिल हुआ। ये दुकान काफ़ी भव्य बनी हुई थी। बीचों बीच एक काउंटर था जो कमरे को दो हिस्सों में बांट रहा था। ये काउंटर सफ़ेद और बैंगनी रंग के मखमल से ढका हुआ था। कई काले रंग की चमड़ा मढ़ी कुर्सियाँ वहाँ रखी थीं। कमरे के बाईं तरफ़ एक बड़ी सी कांच की अलमारी थी, जिसके अंदर चीड़ से लेकर सोने तक के ताबूतों के नमूने रखे हुए थे। दाईं तरफ़ एक छह फुट लंबा क्रूसीफिक्स था, जिस पर लगी ईसा मसीह की मूर्ति इतनी सजीव लग रही थी कि फेनर एक बार के लिए चौंक ही गया। उसे एक पल को लगा जैसे वो गलती से किसी चर्च में आ गया था। काउंटर के पीछे लंबे पर्दे लगे थे, लेकिन पूरी दुकान में कोई भी इंसान नज़र नहीं आ रहा था। फिर एक औरत पर्दों के पीछे से निकलकर बाहर आई। ये सुनहरे बालों वाली एक लड़की थी, जो कि बला की खूबसूरत थी। क्या मैं आपकी कुछ मदद कर सकती हूँ?
जी हाँ, मुझे नाइटिंगेल से मिलना है, फ़ेनर ने कहा। उनसे कहो कि रॉस उनसे मिलने आया है। लड़की अंदर चली गई और कुछ देर बाद वापस लौटकर उसने कहा, मेरे साथ ऊपर आइए प्लीज़। पर्दे के पीछे सीढ़ियाँ थीं जो ऊपर की तरफ़ जाती थीं। फ़ेनर उस लड़की के पीछे सीढ़ियाँ चढ़ने लगा। लड़की का सेंट फ़ेनर को काफ़ी पसंद आया था और आधी सीढ़ियाँ पार कर चुकने के बाद फ़ेनर ने ये उसे बता भी दिया। लड़की मुस्कुराई। उसके दांत बड़े बड़े और मोतियों की तरह सुंदर थे। उसने शरारत से मुस्कुराते हुए कहा, ओह तो अब मैं क्या करूँ? क्या शर्म से लाल हो जाना चाहिए मुझे? फ़ेनर ने ना में सिर हिलाया और बोला, अगर कोई लड़की मुझे अच्छी लगती है तो मैं ये पसंद करता हूँ कि ये बात उसे बता दूँ। लड़की एक बार फिर से मुस्कुराई और बोली, मुझे भी तुम पसंद आए हो। तुम्हारी आँखें बड़ी ही क्यूट हैं। फिर उसने एक दरवाजे की तरफ़ इशारा करते हुए फ़ेनर को उसके अंदर जाने को कहा और नीचे उतर गई। फ़ेनर उस कमरे में दाखिल हुआ। ये एक वर्कशॉप थी। एक जगह पर कई पॉड लाइन से लगे हुए थे और उन पर ताबूत बिछे हुए थे। नाइटिंगेल एक ताबूत पर तांबे की पट्टी पेचकस से लगा रहा था। ये गहरे रंग के बालों वाला छोटे कद का आदमी था, जिसकी आँखों पर मोटे स्टील रिम का चश्मा लगा हुआ था। फ़ेनर ने उससे कहा, मेरा नाम डेव रॉस है। आपको मेरे बारे में बताया गया होगा। हाँ हाँ बताया तो गया था। चलो, ऊपर चलकर बात करते हैं। फ़ेनर नाइटिंगेल के पीछे पीछे वर्कशॉप से बाहर निकला और कुछ सीढ़ियाँ चढ़कर वो ऊपरी मंजिल पर पहुँच गए। ये एक काफ़ी बड़ा कमरा था, जो बाहर की तुलना में ठंडा था। यहाँ की खिड़कियों से फ़ेनर मैक्सिको की खाड़ी को भी देख सकता था। नाइटिंगेल ने दोनों के लिए जाम बनाया और फिर कुर्सी पर बैठकर दोनों बात करने लगे। अब बताओ, तुम क्या चाहते हो? उसने पूछा। मैं यहाँ के लड़कों से थोड़ा मेलजोल बढ़ाना चाहता हूँ। न्यूयॉर्क मेरे लिए अब खतरनाक हो गया है, फ़ेनर ने कहा। हाँ ठीक है, तुम्हारा काम हो जाएगा। क्रोटी ने बताया था कि तुम ठीक ठाक टाइप के आदमी हो और मुझे तुम्हारी मदद करनी है। अब क्योंकि क्रोटी ने मेरी काफ़ी मदद की है तो उसके लिए कुछ करके मुझे खुशी होगी। फ़ेनर ने अंदाज़ा लगाया कि शायद ये क्रोटी ही था जिससे आइक ने बात की थी। शायद सौ सौ डॉलर के पाँच नोट क्रोटी के प्रति तुम्हारे प्यार से ज़्यादा असर करेंगे, फ़ेनर ने उससे कहा। इस बात से नाइटिंगेल थोड़ा आहत सा दिखाई दिया। मुझे तुम्हारे पैसे नहीं चाहिए। क्रोटी ने कहा था कि इस आदमी की मदद करना मेरे लिए उतना ही काफ़ी है। अरे ठीक है यार, बुरा मत मानो। असल में मैं जहाँ से आया हूँ, वहाँ के लोग पैसे को ज़्यादा इंपॉर्टेंस देते हैं। नाइटिंगेल ने कंधे उचकाए और बोला, कोई बात नहीं, लेकिन मैं जान पहचान तो करवा दूँगा, पर यह बताओ कि तुम असल में चाहते क्या हो? कुछ खास नहीं भाई, बस चाहता हूँ थोड़ा पैसा वैसा कमाया जाए।
शायद उनके पास मेरे लिए कोई काम हो। लेकिन क्रोटी ने तो कहा था कि तुमने वहाँ काफ़ी नाम कमाया हुआ है। तुम्हारी बंदूक ने कई शिकार भी किए हैं। फेनर ने मन ही मन आइक को इतना फेंकने के लिए जी भर कर कोसा। फिर बोला, हाँ, बस काम चल ही जाता है। ठीक है, मैं देखता हूँ, शायद कार्लोस के पास तुम्हारे लिए कुछ काम होगा। फेनर ने अंधेरे में तीर चलाते हुए कहा, ओह, मुझे तो लगा था कि नुओलन के साथ मेरी अच्छी पटेगी। नाइटिंगेल की आंखें अचानक ही आतंकित नजर आने लगीं। नुओलन? वो तो चुका हुआ कारतूस है। कार्लोस ने उसकी ऐसी तैसी फेरी हुई है। नुओलन जैसे छोटे आदमी के साथ तुम्हारा कोई भला नहीं होने वाला। अरे, क्या कह रहे हो तुम? मैंने तो सुना था कि नुओलन का यहाँ काफी नाम है। बकवास है ये सब, ऐसा कुछ नहीं है डेवरॉस। अच्छा ठीक है, ये बताओ ये कार्लोस कौन है? कार्लोस वो आदमी है जिसकी इस वक्त यहाँ पर तूती बोलती है। पियो के साथ रहोगे तो ऐश करोगे। पियो का नाम सुनकर फेनर को झटका सा लगा। क्या उसका पूरा नाम पियो कार्लोस है? नाइटिंगेल ने हाँ में गर्दन हिला दी। ये पूरा शहर आज पियो कार्लोस की मुट्ठी में है, समझे? ठीक है नाइटिंगेल, जैसा तुम कहोगे मैं वैसा ही करूंगा। नाइटिंगेल उठकर खड़ा हो गया और अपना ग्लास टेबल पर रखते हुए बोला, मुझे थोड़ा सा काम निपटाना है, वो करके हम लोग इनसे मिलने जाएंगे। तब तक तुम यहीं आराम करो, बाहर गर्मी बहुत है। नाइटिंगेल के जाने के बाद फेनर आंखें मूंद कर आराम से सोचने लगा। चीजें उसकी उम्मीद से कहीं जल्दी जल्दी हो रही थीं और इसीलिए ये जरूरी था कि फूंक फूंक कर ही कदम आगे बढ़ाया जाए। तभी कमरे का दरवाज़ा खुला और वो सुनहरे बालों वाली लड़की कमरे में दाखिल हुई। अंदर आते ही उसने दरवाज़ा बंद करके ताला लगा दिया। फेनर एक झटके से उठकर खड़ा हो गया। बैठे रहो, मैं तुमसे कुछ बात करने के लिए यहाँ आई हूँ, लड़की बोली। लेकिन तुम हो कौन? क्या नाम है तुम्हारा? फेनर ने उससे पूछा। मेरा नाम रॉबिन्स है। वैसे लोग यहाँ मुझे करली कहकर पुकारते हैं। मैं तुमसे ये कहने के लिए आई हूँ कि तुम जहाँ से भी आए हो वापस लौट जाओ। बाहर से आए हुए खतरनाक आदमी यहाँ ज्यादा दिन तक टिकते नहीं हैं। ओह, लेकिन तुम्हें ये किसने कहा कि मैं खतरनाक आदमी हूँ? मुझे किसी के बताने की ज़रूरत नहीं है। तुम यहाँ पर अपना रंग जमाने आए हो, है ना? लेकिन तुम्हारी दाल यहाँ नहीं गलेगी। यहाँ के गुंडे बाहर से आए प्रतिद्वंद्वियों को बर्दाश्त नहीं करते। कुछ ही दिनों में ये तुम्हारी ऐसी तैसी कर देंगे। फेनर मुस्कुराया और बोला, मुझे अफसोस है कि मैं तुम्हारी ये बात नहीं मान पाऊंगा। मैं यहाँ कमाने आया हूँ और वो काम करके ही जाऊंगा। लड़की ने एक गहरी सांस ली और खड़े होते हुए बोली, मुझे पूरा अंदेशा था कि तुम यही कहोगे, लेकिन अगर तुम्हारे अंदर रत्ती भर भी अक्ल हुई तो तुम जल्दी ही यहाँ से निकल जाओगे। खैर जो भी हो, सावधान रहना। मुझे इनमें से किसी पर भी भरोसा नहीं है।
नाइटिंगेल पर भी भरोसा मत करना। वो शक्ल से नाकारा दिखता है, लेकिन है नहीं। उससे बचकर रहना, क्योंकि वो एक कातिल भी है। ठीक है बेबी, मैं बचकर रहूँगा। अब तुम जाओ, कहीं उसे पता चल गया तो मुश्किल हो जाएगी। लड़की कुछ देर अजीब सी नज़रों से फेनर को देखती रही, फिर तेज़ी से उसके पास आई और उसे चूम लिया। कभी कभी मुझे लगता है मैं एकदम पागल हूँ। ये कहते कहते उसका चेहरा एकदम लाल हो गया था। फिर वो तेज़ी से बाहर निकली और उसने दरवाज़ा बंद कर दिया। फेनर फिर से अपनी कुर्सी पर जाकर बैठ गया। कुछ देर बाद वो नाइटिंगेल के पीछे पीछे फ्लैगलर होटल की लॉबी में जा रहा था। तुम ज़्यादा कुछ मत बोलना, बात मुझे ही करने देना, नाइटिंगेल ने उसे समझाते हुए कहा। लिफ्ट से होटल की पांचवी मंजिल पर पहुंचकर नाइटिंगेल सैंतालीस नंबर कमरे के बाहर जाकर रुक गया। उसने तीन बार तेज़ी से और दो बार धीरे से दरवाज़ा खटखटाया। अरे वाह, सीक्रेट कोड भी है यहाँ, फेनर ने प्रभावित होते हुए कहा। दरवाज़ा खुला और काला सूट पहने एक क्यूबन ने उनकी सरसरी तलाशी ली। फिर उन्हें अंदर आने का इशारा करके उसने दरवाज़ा बंद कर दिया। ये एक बड़ा सा हॉल था और उनके सामने तीन और दरवाजे थे। नाइटिंगेल बीच वाले कमरे में दाखिल हो गया। वहाँ पर चार लोग इधर उधर बैठे हुए थे। उनमें से दो अखबार पढ़ रहे थे, तीसरा रेडियो सुन रहा था और चौथा अपनी गन साफ़ कर रहा था। चारों ने नाइटिंगेल को देखा और फिर फेनर को घूरने लगे। बंदूक वाला आदमी उठकर बोला, ये कौन है बे? ये रॉस है, न्यूयॉर्क से आया है, रोटी की पहचान का है, भरोसे का आदमी है। फिर उसने फेनर से उसका परिचय कराते हुए कहा, ये रीगर है। रीगर ने फेनर की तरफ़ देखकर सिर हिलाया और बोला, कैसे हो? ज़्यादा दिन तक रहोगे यहाँ? फेनर ने उसकी बात का जवाब नहीं दिया। उसके बजाय वो बोला, ये सब तुम्हारे दोस्त हैं या खाली सजावट के लिए इनको रखा हुआ है? रीगर की आँखें गुस्से से लाल हो गईं। मैंने तुमसे पूछा था कि क्या ज़्यादा दिन तक यहाँ रहोगे? मैंने तुम्हारी बात सुन ली और मैं ज़रूरत नहीं समझता कि तुम्हें इस बात का जवाब दूँ, फेनर ने बड़े ही आराम से कहा। कुछ देर तक रीगर और फेनर एक दूसरे की आँखों में आँखें डाले, एक दूसरे को घूरते रहे। फिर रीगर ने कंधे उचकाए और तीनों आदमियों का परिचय देते हुए बोला, वो जो रेडियो के बगल में है वो पग कैन है, दूसरी तरफ़ वाला बॉर्ग और ये मिलर है। तीनों ने गर्दनें तो हिलाई, लेकिन किसी का भी रवैया दोस्ताना नहीं था। फेनर को भी इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला था। लेकिन तभी मिलर ने नाइटिंगेल से कहा, ये क्या है? ये तुम किस बड़बोले को उठा लाए हो? किसी कूड़ेदान से झाड़ पहुंचकर उठा लाए हो क्या? ये सुनते ही फेनर तेज़ी से मिलर की तरफ़ बढ़ा और उसने उसके चेहरे पर दो थप्पड़ जमा दिए।
बाकी तीनों ने तुरंत अपनी बंदूकें निकाल ली। नाइटिंगेल की गन भी उसके हाथ में आ गई और वो सबको चेतावनी सी देते हुए बोला, पंगे शुरू मत करो, मैं कह रहा हूँ, पंगे शुरू मत करना प्लीज़। फेनर की उम्मीद के विपरीत उन तीनों पर ही नाइटिंगेल की बात का असर हुआ और तीनों ही अपनी जगह पर थम से गए। नाइटिंगेल ने फेनर को भी हुक्म दिया, उससे दूर हटो तुम। उसकी आवाज़ इतनी सर्द थी कि फेनर को भी थोड़ी सेहरन महसूस हुई। शायद करली ने ठीक ही कहा था, ये आदमी वाकई खूनी था। फेनर थोड़ा पीछे को हट गया। फिर उसने बड़े ही आराम से रीगर से कहा, मैं यहाँ तुम लोगों से पंगे लेने नहीं आया था, मुझे कार्लोस से मिलना है, बताओ कहाँ मिलेगा वो। रीगर की आँखों में हैरत नज़र आई। उसने कहा, कार्लोस के पास मेहमानों से मिलने का टाइम नहीं है, मैं उसे तुम्हारे बारे में बता दूँगा। ओह, तब तो मैं बेकार ही यहाँ आया। मुझे तो लगा था कि ये कोई तगड़ा गैंग है, लेकिन मैं गलती पर था। तुम लोग मेरे काम के हो ही नहीं। हो सकता है तुम्हें लगता हो कि ये शहर तुम्हारी मुट्ठी में है, लेकिन मेरे हिसाब से तुम लोग आलसी और नकारा हो। तुम लोग खुद को तुर्रम खां समझते ज़रूर हो, लेकिन असल में हो नहीं। फिर वो नाइटिंगेल की तरफ़ मुड़ा और बोला, तुमने कहा था कि नोलन चुका हुआ कारतूस है, लेकिन लगता है कि मुझे उसी से मिलना पड़ेगा। मैं उसे ज़िंदा कारतूस बनाऊँगा। ऐसा करना तुम लोगों के साथ काम करने से तो बेहतर ही होगा। अब मैं चलता हूँ, फिर किसी वक्त आऊँगा तुमसे मिलने। कहकर फेनर तेज़ी से कमरे से बाहर निकल गया। लिफ्ट से नीचे आकर वो लॉबी में आया और होटल से बाहर निकल गया। होटल के दरवाजे पर खड़े दरबान से उसने नुओलन के बारे में पूछा। दरबान ने बताया कि नुओलन का डुअल स्ट्रीट के बगल में एक ऑफ़िस था। फेनर ने उसे पाँच डॉलर का एक नोट थमाया और फिर टैक्सी पकड़कर नुओलन के ऑफ़िस की तरफ़ चल दिया। ये ऑफ़िस एक दुकान के ऊपर था। सीढ़ियाँ चढ़कर फेनर ऊपर पहुँचा। वहाँ सामने एक लड़की बैठी हुई थी। मुझे नुओलन से मिलना है, फेनर ने कहा। वो अभी बिज़ी हैं। जाकर उनसे कहो कि डेव रॉस उनसे मिलना चाहता है। और ये भी कहना कि मैं कोई सेल्समैन नहीं हूँ और जल्दी से जल्दी उनसे मिलना चाहता हूँ। लड़की उठी और एक दरवाजे की तरफ़ बढ़ गई। फेनर भी लंबे लंबे कदम भरकर उसके पीछे पीछे कमरे में दाखिल हो गया। नुओलन एक काले बालों वाला अधेड़ उम्र का आदमी था जिसकी तोंद निकली हुई थी। उसकी नाक तोते की तरह मुड़ी हुई थी और मोटापे के कारण उसकी दो ठोड़ियाँ लटक रही थीं। आँखें चेहरे में अंदर को धसी हुई थीं। उसने एक नज़र फेनर पर डाली और फिर लड़की से बोला, ये कौन है? लड़की मुड़ी और उसकी आँखें हैरानी से चौड़ी हो गईं। अरे, तुम अंदर कैसे आ गए? बाहर निकलो। फेनर लड़की के बगल से होता हुआ मेज तक पहुँच गया। उसे नुओलन की कमीज पर कई दाग दिखाई दिए थे। फिर उसने उसके गंदे नाखूनों और मैले हाथों को देखा। नाइटिंगेल सही था। नुओलन वाकई में चुका हुआ कारतूस था। फेनर ने उससे कहा, मेरा नाम रॉस है। मैं इस शहर में काम की तलाश में आया हूँ। अभी कार्लोस के यहाँ गया था, लेकिन बात नहीं बनी।
लिस्ट में अगला नाम तुम्हारा था तो यहाँ आ गया। नुअलन ने लड़की को बाहर जाने का इशारा किया और फिर फ़ेनर से कहा, किसने भेजा है तुम्हें यहाँ? रोटी ने। तो कार्लोस के पास तुम्हारे लायक कोई काम नहीं था, उसे क्या हो गया? असल में कार्लोस मुझसे मिला ही नहीं। मैंने बस उसके गुर्गों से मुलाकात की और मेरे लिए उतना ही काफ़ी था। उन्हें देखकर मुझे घिन आ रही थी, इसलिए मैं वहां से चला आया। तो फिर मेरे पास क्यों आए हो? क्योंकि उन्होंने मुझसे कहा था कि तुम एक चुका हुआ कारतूस हो, तो मुझे लगा कि हम दोनों मिलकर इस बारे में कुछ कर सकते हैं। उन्होंने मेरे बारे में ऐसा कहा? हाँ, बिल्कुल। लेकिन मैं तुम्हें बता दूं कि अगर तुम मेरे साथ मिल जाओ तो तुम उन लोगों से काफ़ी मज़े ले सकते हो। असल में बात यह है नुओलन कि मैं क्रोटी के कहने पर यहाँ आया हूँ। मुझे तुम सभी की तरह एक मौका चाहिए जिससे मैं कम से कम मेहनत करके ज़्यादा से ज़्यादा पैसे कमा सकूं। क्रोटी ने मुझे कार्लोस या तुम्हारे पास जाने को कहा था। अब कार्लोस के गुर्गे तो हवा में उड़ रहे हैं, उनको मेरी कद्र नहीं है। कार्लोस से तो मैं मिल भी नहीं पाया, लेकिन जब मैं तुम्हारे पास आया तो मुझे रोकने के लिए बाहर कौन था? वो एक लड़की? ये बात मुझे ये सोचने पर मजबूर कर रही है कि आखिर क्रोटी ने तुम्हारा नाम क्यों लिया। हो सकता है पहले कभी यहाँ तुम्हारी धाक रही हो और क्रोटी को अभी के हालातों की खबर ना हो, या फिर ये हो सकता है कि तुम्हारे अंदर अभी भी दम है और ये सब तुम दूसरों की आंखों में धूल झोंकने के लिए कर रहे हो। चाहे मैं इसे जिस भी एंगल से देखूं तो मुझे ये लगता है कि अगर मैं और तुम मिल जाएं तो उससे हम दोनों का ही फायदा होगा। नुअलन ने कंधे उचकाए और बोला, सुनो लड़के, मैं किसी क्रोटी वरोटी को नहीं जानता, ना ही मैंने ये नाम कभी सुना है और ना ही मैं ये मानता हूं कि उसने तुम्हें भेजा है। मेरे ख्याल से तुम कोई मवाली हो जो झूठ बोलकर काम पाना चाहते हो। मुझे तुम्हारी ज़रूरत ना अभी है और ना आगे पड़ने वाली है। चलो निकलो यहाँ से। फ़ेनर खड़ा हो गया और बोला, ठीक है, आज काफ़ी भागदौड़ हो गई, अब मैं थोड़ा आराम करूंगा। जब तुम्हारी जांच पड़ताल पूरी हो जाए तो हावर्थ होटल में मुझे मिल लेना। अगर नाइटिंगेल को जानते हो तो उससे बात कर लेना, वो तुम्हें बता देगा कि मैं कितनी ऊंची चीज़ हूँ। फिर फ़ेनर ने अभिवादन में अपने सिर को थोड़ा हिलाया और ऑफिस से निकलकर बाहर चला गया। सीढ़ियों से उतरकर उसने एक टैक्सी ली और अपने होटल की तरफ चल दिया। इससे आगे की कहानी के लिए सुने जेम्स हेडली चेज के novel the Dolls Bad News का दूसरा भाग।